कृष्णा विक्रम जी की बात सुनकर शौक हो चुकी थी। अब उसे फैसला लेना था कि आगे उसे क्या करना है, उसे दिव्यांश से शादी करनी है या नहीं। आप कृष्णा पूरी तरह फंस चुकी थी, क्योंकि दिव्यांश ने शादी के लिए हाँ कर दिया था और उसने भी हाँ कर दी थी। अब वह मुकर भी नहीं सकती थी और दादाजी के भरोसे पर उसे बहुत विश्वास था। दादाजी कोई गलत फैसला उसके लिए नहीं ले सकते हैं। वह अर्नव के साथ शादी के खिलाफ थे, मगर अपने पापा की जिसकी वजह से उन्होंने हाँ कर दी थी। वह दादाजी की हर बात मानती थी। अगर उन्होंने दिव्यांश से शादी के लिए हाँ कहा है तो मैं पीछे नहीं हट सकती है और अगर उसने ना कह दिया तो दादाजी की जवान झूठी हो जाएगी। वह अपने और अपने परिवार की बेइज्जती नहीं होने देना चाहती थी और न ही उन्हें कोई झूठा कहे ये बर्दाश्त कर सकती थी। यही सब सोचकर कृष्णा ने विक्रम जी से अपने चेहरे पर हल्की मुस्कान लाते हुए कहा, ठीक है दादाजी, मैं इस शादी को करने के लिए तैयार हूँ। विक्रम जी ने यह बात सुनकर उसके माथे पर किस किया और पंडित जी की तरफ चले गए। अभिषेक जी और अलका जी भी दोनों खुश हो गया। अब उनकी बेटी की जिंदगी खराब नहीं होगी उनकी गलत फैसले की वजह से जो उन्होंने लिया था अर्नव से शादी करवा कर वह सब भगवान से यही दुआ कर रहते हैं कि आप कृष्णा की जिंदगी में खुशियां ही रहे। विक्रम जी पंडित जी के पास पहुंचकर उन्होंने शादी की फिर से तैयारियां करवाने के लिए कह दिया। पंडित जी तैयारी करने लगे। तभी राघवेंद्र जी विक्रम जी के पास आए और उन्होंने कहा, हमारे घर का रिवाज है कि लड़की के ससुराल से आए हुए कपड़े पहनकर शादी करती है, इसलिए मैंने कुछ कपड़े और गहने कृष्णा के लिए मंगवा लिए हैं, तो तुम उसे फिर से तैयार करवा सकते हो अगर तुम्हें कोई दिक्कत ना हो तो। ये कहते हुए उन्होंने कुछ बॉडीगार्ड्स की तरफ इशारा किया जो बहुत सारे पैकेट्स लेकर खड़े थे। विक्रम जी ने उनकी बात सुनी तो उन्होंने सर हाँ में हिला दिया और कहा, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं फिर से कृष्णा को तैयार करवा देता हूँ। ये कहकर वह कृष्णा और चले गए। अलका जी के पास पहुंचे और उन्होंने राघवेंद्र जी की कही बात कही तो अलका जी भी मान गई और कृष्णा को लेकर चली गई। उसके साथ मीरा भी उसे तैयार करने के लिए चली गई और बॉडीगार्ड्स भी उनके पीछे बहुत सामान लेकर रूम में पहुंचाने चले गए। राघवेंद्र जी ने भी दिव्यांश को एक शेरवानी थी और कहा, जाकर तैयार हो जाओ। दिव्यांश ने भी शेरवानी चुपचाप ली और एक कमरे की ओर चला गया तैयार होने के लिए। उसके साथ सागर और शिवाय भी चले गए। थोड़ी देर में दिव्यांश तैयार होकर मंडप में पहुंच गया। इस समय बहुत हैंडसम लग रहा था। उसने गोल्डन कलर की शेरवानी पहनी थी और रेड कलर का दुपट्टा लिया था। वह बिल्कुल एक प्रिंस की तरह दिख रहा था। उसके सर पर एक पगड़ी थी जिस पर डायमंड का एक ब्रांच था जो उसे और खूबसूरत बना रहा था। वह शादी के मंडप में जाकर बैठ गया। पंडित जी ने भी पूजा शुरू कर दी। अभी सिर्फ हॉल में होटल के कुछ स्टाफ, दिव्यांश के बॉडीगार्ड और राठौर परिवार ही थे। राघवेंद्र जी ने हॉल की सिक्योरिटी बढ़ाने के लिए कह दिया क्योंकि वह जितने बड़े आदमी थे उनके दुश्मन भी उतने ही सारे थे। वह कोई भी नुकसान नहीं होने देना चाहते थे, इसलिए उन्होंने सिक्योरिटी टाइट करवा दी।
पंडित जी ने थोड़ी देर में कृष्णा को लाने कह दिया। इस बार अभिषेक जी खुद कृष्णा को लाने गए। कुछ देर में अभिषेक जी, अलका जी दोनों कृष्णा को लेकर आ रहे थे। उनके पीछे मीरा भी आ रही थी वरमाला की थाल लेकर। अभी कृष्णा ने राघवेंद्र जी का दिया हुआ शादी का जोड़ा पहना था जो लाल और पीले कलर का कॉम्बिनेशन था। उस पर गोल्डन वर्क किया हुआ था। लहंगा बहुत खूबसूरत था। गले में रानी हार, हाथों में जड़ाव कंगन और सोने की चूड़ियां थी। माथे पर लाल बिंदी। वह पहले से और भी ज्यादा खूबसूरत लग रही थी। उसके चेहरे का रंग पहले से और निखर कर आ चुका था। उसे देखकर कोई भी अपना दिल हार बैठे। इतनी खूबसूरत लग रही थी। वह एक अलग ही एटीट्यूड में आ रही थी, जैसे कोई रानी अपने सभा में पहुंच रही हो। उसके चेहरे पर ना तो कोई दुख ना कोई खुशी थे। उसके चेहरे पर अलग तेज था। दिव्यांश ने जब उसे आते हुए देखा तो उसके सांस ही थम सी गई थी। दिव्यांश के सारे बॉडीगार्ड भी कृष्णा की तरफ देख रहे थे। वह भी अपने मन में कह रहे थे, वाह कितनी खूबसूरत है, हमारे बॉस के तो लॉटरी लग गई। कृष्णा मंडप में पहुंची तो पंडित जी ने दिव्यांश को खड़ा किया। वरमाला की रस्म के लिए वरमाला देने को कहा। मीरा ने वरमाला की थाल आगे कर दी। दिव्यांश और कृष्णा अभी आमने सामने खड़े थे। दिव्यांश जहां कृष्णा को बिना एक्सप्रेशन से देख रहा था, उसे देखकर कोई नहीं बता सकता था कि उसके दिमाग में भी कौन सी बात चल रही होगी। वही कृष्णा ने जब दिव्यांश को देखा तो गुस्सा आ गया। वह ये शादी नहीं करना चाहती थी, फिर भी वह चुपचाप अपने मन को फिर शांत कर गुस्सा कम कर मीरा के पास है एक माला उठा ली। वह माला लाल और पीले गुलाब के फूल से बना हुआ था जो बहुत ही खूबसूरत लग रहा था। उसमें पिंक कलर के भी गुलाब थे जो और सुंदर उसे बना रहे थे। दिव्यांश ने भी एक वरमाला अपने हाथ में ली। पंडित जी ने कृष्णा को वरमाला पहनाने को कहा। कृष्णा ने बेमन से दिव्यांश को वरमाला पहनाने के लिए हाथ आगे बढ़ा दिया, पर दिव्यांश की हाइट काफ़ी थी, वह पहुंच नहीं पा रही थी। यह देखकर दिव्यांश ने अपना सर नीचे झुका दिया तो कृष्णा ने वरमाला पहना दी। फिर दिव्यांश ने भी कृष्णा को वरमाला पहना दी। कृष्णा ने भी आराम से माला पहन लिया। फिर पंडित जी ने उन्हें बैठने को कहा। शादी की सारे विधियां शुरू हुई। पंडित जी ने कन्यादान के लिए कृष्णा के माँ पापा को बुलाया। अभिषेक जी और अलका जी ने कृष्णा का कन्यादान किया। अभी अभिषेक जी अलका जी की आंखों में आंसू आ चुके थे। कृष्णा के भी आंखों में हल्के से आंसू आ चुके थे। अभिषेक जी और अलका जी ने कृष्णा का हाथ दिव्यांश के हाथों में देकर कन्यादान संपन्न किया। दिव्यांश ने जब कृष्णा का हाथ पकड़ा तो उसके शरीर में करंट दौड़ गया। वही हाल कृष्णा का भी था। यह एहसास दिव्यांश और कृष्णा के लिए नया था। फिर पंडित जी ने गठबंधन करने के लिए कहा तो मीरा ने एक पिंक रंग का एक दुपट्टा दिव्यांश के कंधों पर रखकर कृष्णा के दुपट्टे से गठबंधन कर दिया। राघवेंद्र जी और विक्रम जी यह सब देखकर खुश हो रहे थे कि उनके सालों की पहले की दोस्ती अब रिश्तेदारी में बदल चुकी है। अब विक्रम जी को दिल में खुशी थी कि अब उनकी पोती सुरक्षित है।
और राघवेंद्र जी को अब अपने पोते की शादी को लेकर टेंशन नहीं हो रही थी। आखिरकार उनके पोते ने शादी कर ली, उनके सालों का सपना सच हो रहा था। पंडित जी ने दोनों को फेरों के लिए खड़ा करवाया। दिव्यांश तो खड़ा हो गया, लेकिन कृष्णा फेरों के लिए खड़ा होना नहीं चाहती थी। फिर थोड़ा सोचकर वह भी फेरों के लिए खड़ी होने लगी, मगर उसे उठने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही थी लहंगे की वजह से, क्योंकि लहंगा बहुत हैवी था। ये देखकर दिव्यांश ने अपना हाथ आगे बढ़ा दिया। कृष्णा ने ना चाहते हुए भी जिसका हाथ पकड़कर खड़ी हो गई। पंडित जी ने फेरे के लिए दिव्यांश को आगे आने को कहा और कृष्णा का हाथ पकड़कर चलने के लिए दिव्यांश ने कृष्णा का हाथ पकड़कर फेरे लेना शुरू किया। चार फेरों में दिव्यांश आगे रहा, तीन फेरों में कृष्णा आगे रहे। फेरे खत्म होने के बाद पंडित जी ने दोनों को बैठने का इशारा किया, वह दोनों फिर से अपनी जगह बैठ जाए। पंडित जी ने कुछ मंत्रोच्चार के बाद थाली आगे बढ़ाकर उसमें से सिंदूर लेकर कृष्णा की मांग में भरने के लिए दिव्यांश को कहा तो दिव्यांश ने भी सिंदूर लेकर कृष्णा की मांग में भर दिया। सिंदूर भरने के समय थोड़ा सिंदूर कृष्णा की नाक पर भी गिर गया था। फिर पंडित जी ने एक मंगलसूत्र कृष्णा के गले में पहनाने के लिए कहा। वह मंगलसूत्र बहुत ही खूबसूरत था। उस मंगलसूत्र में मोरपंख और बांसुरी का था। मोरपंख में डायमंड थे और बांसुरी गोल्ड की थी और उसने बहुत सुंदर से डायमंड के वर्क किया हुआ था। और मोरपंख में जितने रंग होते हैं उतने रंग के डायमंड से मोरपंख के डिज़ाइन को डिज़ाइन किया गया था। उसमें एक ब्लू कलर का बड़ा सा डायमंड था जो बहुत मिलता है और वह बहुत ही महंगा था। मंगलसूत्र के लॉकेट की दोनों तरफ गोल्डन कलर की मोती थी, फिर काले रंग की मोती थी। वह मंगलसूत्र बहुत ही यूनिक डिज़ाइन का था। यह मंगलसूत्र राघवेंद्र जी ने बहुत बड़ा ज्वेलरी डिजाइनर से मंगवाया था, लेकिन मंगलसूत्र का डिज़ाइन दिव्यांश ने ओके कहा था। जेवलर ने बहुत सारे डिजाइन्स भेजे थे सिलेक्ट करने के लिए। जब सागर ओ समझ में नहीं आया कि वह कौन सा मंगलसूत्र सिलेक्ट करके बॉस के लिए, इसलिए उसने डरते हुए सारे डिज़ाइन दिव्यांश को दिखाया तो दिव्यांश ने डिज़ाइन को सिलेक्ट कर दिया बिना कुछ बोले। पंडित जी ने कहा, शादी संपन्न हुई, हम दोनों पति पत्नी हुए, आप अब सभी बड़ों का आशीर्वाद ले। उनकी बात सुनकर दिव्यांश और कृष्णा खड़े हुए और सभी का आशीर्वाद लेने चले गए। सबने आशीर्वाद दिया। तब राघवेंद्र जी ने कहा, आप विदाई के लिए तैयारी करवाए, हम लोगों को मुंबई के लिए निकलना है। विक्रम जी ने उनकी बात सुनकर हाँ कहा। तभी मीरा राघवेंद्र जी के पास आए और कहा, मैं भी अपनी फ्रेंड के साथ जाना चाहती हूँ, क्योंकि जिन हालातों में यह शादी हुई है मैं उसे अकेला नहीं छोड़ सकती, तो उसके लिए वहाँ एक नया माहौल होगा, इसीलिए क्या आप मुझे भी अपने साथ लेकर चलेंगे? आज तक कृष्णा को अकेला नहीं छोड़ा है, इसलिए मुझे उसकी घबराहट हो रही है, तो क्या मैं भी आपके साथ जरूर सकती हूँ? मीरा की बात सुन सब हैरान थे, मगर कृष्णा के चेहरे पर थोड़ी मुस्कान आ गई, क्योंकि आज तक वह दोनों कभी अलग नहीं हुई थी, बचपन से ही वह साथ थे और इस टाइम उसे भी मीरा की जरूरत थी।
मीरा राणा कृष्णा की परछाई थी। आज तक हर एक काम में उसका साथ दिया था। वह उसके साथ एनजीओ में भी काम करती थी। वह एक अनाथ लड़की थी। वह कृष्णा के साथ ही उसके घर में रहती थी। पार्थ भी उसे अपनी बहन मानता था। वह जब दस साल की थी तब से वह कृष्णा के साथ रहती थी। उसकी पढ़ाई भी कृष्णा के साथ हुई। मीरा और कृष्ण दोनों एक ही उम्र की थी। मीरा कृष्णा को गार्डन में रोते हुए मिली थी, इसलिए वह उसे अपने घर ले आए। तब से वह दोनों साथ हैं। मीरा ने हमेशा एक बॉडीगार्ड की तरह कृष्णा की रक्षा की थी। मीरा के लिए कृष्णा बहुत इम्पोर्टेंट थी क्योंकि इस जालिम दुनिया में उसने ही उसे अपने घर और परिवार में जगह दी, उसका ख्याल रखा, इसलिए उसने भी कभी भी कृष्णा का साथ नहीं छोड़ा था, किसी भी परिस्थिति में नहीं। राघवेंद्र जी ने एक बार कृष्णा की तरफ देखा, जो ये बात सुनकर थोड़ी खुश हो गई थी, इसलिए उन्होंने मीरा से कहा, ठीक है, आप भी हमारे साथ चल सकते हैं, क्योंकि जैसे कृष्णा को हम अपनी बेटी के रूप में दे जा रहे हैं, हम आपको भी अपनी बेटी के रूप में लेकर चलेंगे, आप दोनों को वहाँ कोई तकलीफ नहीं होगी। मीरा ने बिना एक्सप्रेशन के साथ उन्हें थैंक यू कहा। विक्रम जी ने कहा, हम विदाई के लिए तैयार हैं, लेकिन हम विदाई अपने घर से करवाना चाहते हैं। क्या तुम कृष्णा और दिव्यांश के साथ घर चल सकते हो, क्योंकि शादी होटल में हुई है और मैं चाहता हूं कि हमारे घर की बेटी हमारे घर से विदा हो। राघवेंद्र जी ने कहा, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, हम लोग अभी तुम्हारे घर चलते हैं, फिर वहां से हम विदाई करके एयरपोर्ट के लिए निकल जाएंगे, तब तक हमारा प्लेन भी तैयार हो जाएगा। उनकी बात सुनकर सब होटल से निकालकर कृष्णा के घर की तरफ चले गए। दिव्यांश और कृष्णा एक साथ एक कार में थे, बाकी सब पीछे और आगे की गाड़ियों में घर पहुंचे। होटल से कृष्णा का घर ज़्यादा दूर नहीं था, इसलिए वह जल्दी पहुंच गया। कृष्णा का घर ज़्यादा बड़ा नहीं, लेकिन बहुत खूबसूरत था। अलका जी ने कृष्णा को अंदर लेकर चली गई, बाकी सब हॉल में बैठे रहे। राघवेंद्र जी, विक्रम जी और अभिषेक पार्थ सब आकर हॉल में बैठ गए, साथ में दिव्यांश भी। अलका जी मीरा और कृष्णा को लेकर कमरे में गई। अलका जी ने मीरा को सामान पैक करने के लिए कह दिया। मीरा सामान पैक करने लगी, वही हॉल में बैठे। विक्रम जी और अभिषेक जी की आंखों में आंसू थे, ये सोचकर कि अब उनकी लाडली बेटी और इस घर रौनक चली जाएगी। थोड़ी देर में कृष्णा को लेकर अलका जी आ गई विदाई करवाने के लिए। उन्होंने दिव्यांश और कृष्णा को घर के मंदिर में ले गई, दोनों को आशीर्वाद लेने के लिए। दोनों ने आशीर्वाद लिया, फिर हॉल में आ गए। सागर और शिवाय अभी तक गाड़ी में ही थे, बाहर उनका वेट कर रहे थे, वह घर के अंदर नहीं गया था। कृष्णा ने अपने भीगी आंखों से पूरे घर को देखा, जहां उसकी पुरानी यादें थी, जहां उसका बचपन बीता था, जहां वह खेली थी। यही सब सोचते हुए उसकी आंखों से आंसू गिरने लगे और वह जाकर अलका जी के गले लग गई। तभी वहां अभिषेक जी भी आए और उन्होंने एक लकड़ी का बहुत सुंदर सा बॉक्स कृष्णा की ओर देते हुए कहा, ये तुम्हारा है। कृष्णा ने हैरान होकर उस डब्बे को देखा और फिर उसे ले लिया। अभिषेक जी ने कहा, खोलकर नहीं देखोगे इसमें क्या है? उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह। तो कृष्णा ने वह डब्बा खुला तो उसमें घर की सारी चाबियां थी। ये देखकर उसे समझ नहीं आया।
उसने हैरान होकर अभिषेक जी को सवालिया नज़रों से देखा तो अभिषेक जी ने उसे समझाते हुए कहा, ये घर तुम्हारा है और तुम्हारा ही रहेगा, इसलिए जब भी तुम चाहो इस घर में आ सकती हो। तुम्हारा हक कोई नहीं छीनेगा। बिना किसी रोक टोक के तुम अभी इस घर की बेटी हो और हमेशा रहोगे। अभिषेक जी की बात सुनकर कृष्णा ने अभिषेक जी को जाकर गले लगा लिया और रोने लगी, जिसे देखकर अभिषेक जी ने कहा, ये तुम्हारा घर है और तुम यहाँ कभी भी आ सकती हो और हम तुम्हें कभी कोई सवाल नहीं पूछेंगे कि तुम यहाँ क्यों आए, क्यों नहीं। हम तुम्हारे हर एक फैसले में हमेशा साथ रहेंगे। तुम हमें कभी भी कुछ भी बता सकती हो। अगर तुम्हें वहाँ कोई भी तकलीफ होती है तो तुम यहाँ आ जाना। हमें सिर्फ तुम्हारी खुशियों से मतलब है। अगर तुम यहाँ आकर भी खुश रहती हो तो भी हम बहुत खुश हैं, बस तुम्हारे आंखों में हम आंसू कभी नहीं देखना चाहते हैं। उन दोनों बाप बेटी का प्यार देखकर अलका जी उनके पास आए और कहा, आप दोनों तो मुझे भूल ही गए, मैं क्या अपनी बेटी की खुशी नहीं चाहती हूँ। फिर कृष्णा के सर पर हाथ फेरते हुए कहा, एक बात याद रखना कृष्णा, आज से तुम्हारा एक और परिवार है और उसकी जिम्मेदारियां भी है। उन जिम्मेदारियों को अच्छे से निभाना और सबसे ऊपर तुम्हें दामाद जी को रखना है, क्योंकि आज से तुम्हारे सबसे दामाद जी के बातों को रखना है। अगर तुम्हें वह कभी भी गलत लगे या गलत कर रहे हो तो तुम उन्हें सही रास्ते पर ले जाना। आज से तुम दोनों एक पवित्र बंधन में बंधे हो तो उसने बंधन को उसी पवित्रता के साथ निभाना। तुम समझ रही हो ना मेरी बात? कृष्णा अभिषेक जी से अलग हुई और अलका जी को देखते हुए कहा, आप मुझे छोटी बच्ची समझती हो तो मेरी शादी भी हो गई है अब, और कितना समझाओगी। मैं आपके कहने का मतलब समझ गई हूँ। मैं आपकी याद को हमेशा याद रखूंगी। मैं अपनी जिम्मेदारियों को निभाने की पूरी कोशिश करूंगी। और अब तो आप लोग बहुत खुश होंगे ना, आपके सर से कृष्णा नाम का बोझ उतर गए हैं। कृष्णा की बात सुनकर अभिषेक जी के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई और उन्होंने कृष्णा के सिर को अपने होठों से प्यार से चूमकर कहा, बिल्कुल। कृष्णा ने रोते हुए अपना चेहरा बच्चों की तरह बना लिया, जैसे उसे कितनी बुरी लगी हो उनकी बात। फिर अलका जी ने दिव्यांश को देखकर कहा, बेटा मैंने अपनी बेटी को राजकुमारी की तरह पाला, उसके हर गुस्से हर नखरे को सहा सहा है, इसीलिए वह थोड़ी जिद्दी है और थोड़ी नटखट भी। अगर उससे कोई गलती हो जाती है तो उससे अच्छे से समझाना, बस समझ जाएगी। अगर इससे कोई गलती भी हो जाती तो इसकी नादानी समझकर माफ़ कर देना। दिव्यांश ने उनकी बात कहा, ठीक है, मैं हमेशा आपकी बेटी का ख्याल रखूंगा। फिर वहां विक्रम जी आए, उन्होंने कृष्णा को आशीर्वाद दिया। विक्रम जी ने कृष्णा से कहा, हमेशा खुश रहो, अपनी जिंदगी की नई शुरुआत अच्छे से करना, हमेशा एक दूसरे के साथ हर सुख और दुख में एक दूसरे का साथी बनकर रहना। कृष्णा ने रोते हुए दादाजी से कहा, हम आपकी बात याद रखेंगे, I love you, I miss you. Quote quote quote. Krishna ने फिर बच्चों की तरह मुंह बनाकर कहा, हमें आपसे दूर नहीं जाना, हमें आपकी बहुत याद आएगी, आप हमें यहाँ से क्यों भेज रहे हैं, आप इन्हीं को कहिए ना यही आकर रह जाए। कृष्णा की बात सुनकर विक्रम जी और अभिषेक जी के होठों पर हल्की सी मुस्कान आ गई।
फिर वहाँ पार्थ भी आ गया। पार्थ की भी आंखें उस समय नाम थी। उसने कृष्णा को गले लगा लिया और अपनी रोनी आवाज ने कहा, अगर कोई प्रॉब्लम हुई तो अपने भाई को बस एक बार आवाज़ देना, मैं तभी वहाँ पहुँच जाऊँगा। कभी अपने आप को अकेला मत समझना, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। कृष्णा ने पार्थ को देखते हुए अपनी रोनी आवाज़ में कहा, तो आप मुझसे इतना प्यार करते हैं तो मुझे जाने मत दीजिए ना, मैं हमेशा यही रहना चाहते, मुझे नहीं जाना आप सबको छोड़कर। पार्थ ने कृष्णा के माथे को चूमकर कहा, जाना तो पड़ेगा हमारी राजकुमारी को अपने राजकुमार के महल, यही तो रीत है। और तुम यहाँ की चिंता मत करना, मैं और पापा सब कुछ संभाल लेंगे और तेरे एनजीओ की भी देखभाल कर लूँगा। फिर उससे अलग होकर कहा, तुझे मुंबई में भी तो अपनी एनजीओ की ब्रांच खोलना था ना, तो वह काम अब तू वहाँ जाकर करना, यहाँ हम संभाल लेंगे। अगर कोई प्रॉब्लम हुई तो तुम यहाँ आकर संभाल लेना। ऐसे भी अब यहाँ तुझसे पंगा कोई नहीं लेगा, तेरा नाम ही काफ़ी है उन सबको डराने के लिए। क्या कृष्णा ने पहले से ही मुंबई जाने का प्लान बनाया था? क्या होगा आगे जब वह दिव्यांश के घर पहुंचेगी, क्या घर वाले उसे अपनाएंगे? पार्थ और कृष्णा दूसरे के गले लगे हुए थे। वह दोनों इस समय बहुत ही भावुक लग रहे थे, दोनों की आंखें नम थी। पार्थ ने कृष्णा को खुद से अलग किया और समझाया मजाकिया अंदाज में कहा, ऐसे भी अब मुझे मुंबई वालों की चिंता हो रही है कि तुम उनका क्या हाल करोगी। यहाँ दिल्ली वाले तुम्हारे जाने के बाद खुशी मना रहे होंगे, जिन गुंडों को तुमने पीटा है वह तो मिठाई में बैठने वाले। पार्थ की बात सुनकर कृष्णा ने गुस्से से मुंह फुला लिया और कहा, आप बहुत बुरे हैं, जाए मैं आपसे कभी बात नहीं करूंगी। फिर पार्थ ने दिव्यांश को देखकर कहा, मेरी बहन का ख्याल रखना, अगर उसे छोटी सी भी खरोच आ गई तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, तुम्हें इसकी जिम्मेदारी ली है तो अच्छे से निभाना। मेरी बहन को कोई तकलीफ पहुंची तुम्हारे कारण तो मैं भी नहीं जानता कि मैं क्या करूंगा। दिव्यांश ने पार्थ की बात सुनकर कहा, मैं अपनी तरफ से आपकी बहन की जिम्मेदारी निभाने की अच्छे से कोशिश करूंगा, आपको शिकायत का मौका नहीं दूंगा। इधर कृष्णा उसकी बात सुनकर अंदर ही अंदर गुस्से से उबल रहे थे। एक तो ना जाने इसने क्यों शादी की और ऊपर से ऐसी बातें करता है। सभी अब बाहर आ चुके थे। बाहर आकर कृष्णा ने अपने हाथों में चावल लेकर पीछे खड़ी अपनी मां की तरफ पीछे मुड़े बिना दे फेंक दिया। अलका जी ने भी उस चावल को अपने आंचल में समेट लिया। राघवेंद्र जी और मीरा एक दूसरे कार में जाकर बैठ गए। पार्थ और अभिषेक जी ने मीरा को एक कार में बैठाया। अभी सबकी आंखें नम थी, सभी रो रहे थे। कृष्णा भी रो रो कर बुरा हाल था। उन सब ने फिर से एक बार ग्रुप हग किया। अलका जी ने दिव्यांश से कहा, मेरी बेटी का ख्याल रखना। ये कहते हुए उनकी आंखों से आंसू बहने लगे। दिव्यांश ने भी अपना सिर हाँ में हिला दिया। दिव्यांश भी अब कार में बैठ चुका था और गाड़ी चलाने का इशारा किया।
सारी गाड़ियाँ सड़क पर दौड़ गई। वही राठौर परिवार उन गाड़ियों को अपने घर से दूर जाते हुए नम आंखों से देख रहे थे। जब तक उनकी गाड़ियाँ उनकी आंखों से ओझल नहीं हुई, फिर सब घर के अंदर चले गए। आप सभी को घर खाली खाली लग रहा था क्योंकि कृष्णा और मीरा दोनों इस घर की रौनक थी। दोनों इस घर से चली गई थी, सब अपना उदास मन लेकर अपने कमरे में चले गए। तार में कृष्णा अभी भी रो रही थी। दिव्यांश को कृष्णा के आंसू देखकर अच्छे नहीं लग रहे थे। कृष्णा की आंखें रोने से लाल हो चुकी थी। कृष्णा के भूरे बड़ी बड़ी आंखें रोने से सूज चुकी थी। कृष्णा इस हालत में भी बहुत क्यूट लग रही थी। दिव्यांश अपने मन में ये सोच रहा था, इतना क्यों रो रही है जिसे मैं किडनैप करके उसके घर वालों से दूर ले जा रहा हूँ। इसने तो अपने मन से शादी की है ना, तो फिर ऐसा क्यों कर रही है? उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह। दिव्यांश ने फिर अपने पॉकेट से रुमाल निकाला और कृष्णा की तरफ बढ़ा दिया। कृष्णा अभी जो सर झुकाकर रो रही थी, उसने दिव्यांश के हाथों में रुमाल देखा तो वह चुप होकर उसे गुस्से से देखने लगी। अगर कृष्णा का बस चलता तो वह दिव्यांश के टुकड़े टुकड़े कर कुत्तों में बांट देती। दिव्यांश ने जब कृष्णा को अपने आप को गुस्से में घूमते हुए देखा तो वह उसे देखता ही रह गया। इस समय कृष्णा की पूरी भूरी आंखें रोने से लाल हो चुकी थी। उसकी नाक भी हल्की लाल हो चुकी थी। उसका चेहरा भी रोने से हल्का हल्का लाल हो चुका था। कृष्णा का रंग गेहुआ था, इसलिए उसका फेस ज़्यादा लाल पता नहीं चल रहा था, लेकिन इस वक्त वह बहुत क्यूट लग रही थी। दिव्यांश उसके चेहरे से अपनी नज़रें नहीं हटा पा रहा था, वह उससे देखे जा रहा था। वही कृष्णा ने जब दिव्यांश को अपने आप को ऐसे घूमते हुए देखा तो उसे और गुस्सा आ गया और उसने दिव्यांश के हाथों से रुमाल छीन लिया और अपनों आंसू पहुंचने लगे और अपना चेहरा फिर से खिड़की की तरफ कर लिया और बाहर देखने लगी। दिव्यांश को अभी तक समझ नहीं आया कि कृष्णा उसे क्यों गुस्से में घूर रही थी। फिर वह अपना फ़ोन लेकर उसमें कुछ मैसेज टाइप किया और उसी को सेंड कर दिया। कृष्णा को अभी तक समझ नहीं आ रहा था कि उसकी ज़िंदगी में कौन सा टर्न आ गया। उसने सपने में भी नहीं सोचा था जो आज उसके साथ हुआ। वह खुश हो या दुखी हो, उसे समझ नहीं आ रहा था। इसी उधेड़बुन में वह लोग एयरपोर्ट पहुंच गए। सभी गाड़ियां एयरपोर्ट पहुंच गई। बॉडीगार्ड ने चारों तरफ घेर लिया। फिर एक बॉडीगार्ड ने आकर दिव्यांश के कार का दरवाज़ा खोला। सागर और शिवाय दूसरी कार में उनके पीछे आ रहे थे क्योंकि आज तक वह दोनों दिव्यांश की कार में ही आते और जाते थे, लेकिन आज उनके पास की शादी हो चुकी थी, इसलिए उन्होंने दूसरे कार में आना सही समझा। दिव्यांश कार से बाहर आ चुका था, लेकिन कृष्णा अभी भी कार में थी। वह कार से निकलने की कोशिश कर रही थी मगर वह निकल नहीं पा रही थी क्योंकि उसका लहंगा बहुत हैवी था, जिससे उसे उठने में प्रॉब्लम हो रही थी। राघवेंद्र जी और मीरा पहले आकर उन दोनों का वेटिंग एरिया में वेट कर रहे थे। दिव्यांश जो फोन में लगा हुआ था उसने ध्यान नहीं दिया और वह आगे चला गया। उसने नोटिस नहीं किया कि वह कृष्णा को छोड़ दिया है और कृष्णा उसके साथ नहीं आ रही है।
दिव्यांशु थोड़ी दूर आगे पहुंचा तब उसे याद आया कि अब उसकी शादी हो चुकी है और वह अकेला नहीं कृष्णा के साथ आया है तो उसने पीछे मुड़कर देखा सागर और शिवाय भी दिव्यांश के पीछे ही थे। अपनी आदत के अनुसार सब कृष्णा को भूल चुके थे। दिव्यांश को जो रुकता देख वह लोग रुक गए। वही कृष्णा अभी तक कार से उतरी नहीं थी। उसको स्ट्रगल करते जिस बॉडीगार्ड ने दरवाज़ा खोला था, उसने अपना हाथ आगे बढ़ाकर अपना सिर झुकाकर कहा, मैडम अब बाहर आ जाए। कृष्णा ने बॉडीगार्ड को देखा, फिर उसके हाथ को देखकर फिर कुछ सोचकर अपना हाथ उसके हाथ में देने वाली ही थी, तभी उसका हाथ किसी ने आकर पकड़ लिया। कृष्णा को उस बॉडीगार्ड का हाथ प्रॉब्लम नहीं थी, इसलिए उसने उसकी हेल्प लेनी चाहती थी। अगर वह उसकी हेल्प नहीं लेती तो वह कार में ही रह जाती। जब कृष्णा ने देखा कि उस बॉडीगार्ड से उसका हाथ किसी और ने पकड़ लिया है तो उसने उस इंसान का चेहरा देखा तो वह की गई, क्योंकि वह कोई और नहीं दिव्यांश था। इस समय दिव्यांश गुस्से से बॉडीगार्ड को देख रहा था। उसकी ग्रे आंखें गुस्से से लाल हो गई थी। वह अपनी आंखों से ही उस बॉडीगार्ड को जलाकर राख कर देना चाहता था। उसे इस तरह गुस्से में देखकर वह बॉडीगार्ड और कृष्णा दोनों डर गई। दिव्यांश जो आगे चला गया था तब उसे याद आया कि वह कृष्णा के साथ है। तब उसने पीछे मुड़कर देखा तो वह बॉडीगार्ड कृष्णा को अपना हाथ आगे बढ़ाकर उसे बाहर निकलने के लिए कह रहा था। इसे देखकर वह गुस्से में आ गया और वह जल्दी से आकर उसने कृष्णा का हाथ पकड़ लिया। वह हमेशा लड़कियों से दूर रहता था, मगर आज वह कुछ ज़्यादा ही अलग बिहेव कर रहा था। वह इस समय अपना गुस्सैल और खतरनाक रूप में था। कृष्णा ने उसके चेहरे को देखकर डर गई थी। उसने अपने हाथों के पकड़ा उसके हाथ में और मजबूत कर दी। वही बॉडीगार्ड अपना सिर झुका है खड़ा था। तब तक सागर और शिवाय भी वहां पहुंच गए थे। तब दिव्यांश ने शिवाय की तरफ देखकर कहा, फायर। दिव्यांश की बात सुनकर शिवाय ने अपना सर नीचे झुकाकर कहा, ओके बॉस। सागर को समझ नहीं आ रहा था कि उसके बॉस ने उस बॉडीगार्ड को क्यों निकाला, मगर वह कुछ नहीं बोल सकता था, इसलिए बस चुपचाप खड़ा रहा। उस बॉडीगार्ड और शिवाय को समझ में आ चुका था कि उसने क्या गलती की थी। उसने अपने लेडी बॉस को छूने की गलती करने जा रहा था, इसलिए उसके पास ने फायर कर दिया। दिव्यांश इससे भी ज़्यादा बुरा कर सकता था उसके साथ, लेकिन उसने सिर्फ उसे फायर ही किया था, इसलिए वह बॉडीगार्ड थोड़ा रिलैक्स फील कर रहा था। बॉडीगार्ड ने अपने मन में कहा, जान बची तो लाखों पाए, और भगवान को शुक्रिया अदा करने लगा अपने क्रूर बॉस की सजा से बचाने के लिए। दिव्यांश थोड़ा शांत होकर कृष्णा की ओर देखा और कहा, अब बाहर आ जाओ। कृष्णा ने उसका हाथ थामे उसके सहारे अपना लहंगा संभालते हुए कार से उतर गई। कृष्णा जैसे ही कार से उतरी उसका बैलेंस थोड़ा बिगड़ने लगा और वह गिरने को हो गई तो दिव्यांश ने उसे उसकी कमर को पकड़कर उसे गिरने से बचा लिया। कृष्णा ने गिरने के डर से अपनी आंखें बंद कर ली थी। जब उसे एहसास हुआ कि वह नहीं गिरी है तो उसने अपनी आंखें खोलकर देखे तो उसने देखा दिव्यांश ने उसे गिरने से बचा लिया था। वह अभी दिव्यांश के बाहों में थी। इस समय दिव्यांश के हाथ कृष्णा की कमर पर थे और दिव्यांश उसे ही देखे जा रहा था। उसे ऐसे देखता है देख कृष्णा को गुस्सा आ गया और अपने आप को संभालते हुए खड़ी हो गई। दिव्यांश जो अभी तक कृष्णा के चेहरे में खोया हुआ था, कृष्णा जब अपने आप को संभाल कर खड़ी हुई तब जाकर दिव्यांश को होश आया और उसने भी कृष्णा को ठीक से खड़ा किया और उसके साइड में खड़ा हो गया।
दिव्यांश वेटिंग एरिया की ओर जाने लगा, उसके साथ अब कृष्णा भी चल रही थी। दिव्यांश और कृष्णा के पीछे सागर और सेवाएँ भी थे और चारों तरफ़ से बॉडीगार्ड्स ने उन्हें घेर रखा था। वहाँ मीडिया भी थी, लेकिन बॉडीगार्ड से होते हुए मीडिया ने एक भी तस्वीर लेने की हिम्मत नहीं थी। उनके बॉडीगार्ड ने इस तरह कवर कर रखा था कि कोई भी आदमी उन्हें नहीं देख सकता था। राघवेंद्र जी और मीरा उसका वेटिंग एरिया में ही इंतज़ार कर रहे थे। दिव्यांश ने वह पूरा एरिया बुक कर लिया था, इसलिए वहाँ कोई नहीं था। कृष्णा और दिव्यांश वेटिंग एरिया में पहुँचे। उन लोगों के प्लेन हो तैयार होने में थोड़ा टाइम लगने वाला था, इसलिए सब वही इंतज़ार करने लगे। दिव्यांश अभी भी कृष्णा को देखे जा रहा था, मगर कृष्णा ने उसकी तरफ़ एक बार भी नहीं देखा था। वह मेरा से उस बात कर रही थी। थोड़ी देर में सागर आया और उसने कहा, सर प्लेन तैयार है, अब हमें चलना चाहिए। उसकी बात सुनकर दिव्यांश अपने दादाजी के पास चला गया। दिव्यांश ने अपने दादाजी को एटीट्यूड से कहा, दादाजी प्लेन तैयार है तो हम सबको अब चलना चाहिए। सभी लोग प्लेन की तरफ़ चले गए। इतना बोलकर उसने कृष्णा की तरफ़ भी देखा। दादाजी मीरा और कृष्णा के पास गया और उन्होंने कहा, चलो बेटा हमें लेट हो रही है, अब हमें चलना चाहिए। वह सब प्लेन के तरफ़ चले गए। कृष्णा और मीरा अभी एक साथ चल रही थी। वो लोग प्लेन के पास पहुँचे तो उन्होंने देखा है वहाँ एक प्राइवेट प्लेन था। सभी लोग प्लेन में इंटर हुए। उस प्लेन को देखकर कृष्णा और मीरा की आँखें बड़ी हो गई, क्योंकि वह प्लेन अंदर से एक फाइव स्टार होटल जैसा था। इसमें हर एक फैसिलिटी थी, जिसमें एक बार, दो बेडरूम, मीटिंग रूम और किचन और लोगों को बैठने के लिए बिजनेस क्लास की तरह था। वहाँ का हर एक सामान को काफ़ी महँगा था और सारे सामान इम्पोर्टेंट थे। वह प्लेन उन्हें प्लेन नहीं एक होटल लग रहा था। वह दोनों अभी प्लेन को देख ही रही थी, तभी एक एयर होस्टेस उनके पास आए और उन्हें अपने सीट पर बैठने के लिए कहा। राघवेंद्र जी के पास ही मीरा की सीट थी और कृष्णा की दिव्यांश के बगल में थी। सागर और शिवाय एक साथ बैठे हुए हैं और उनके साथ कुछ बॉडीगार्ड्स भी अलग अलग सीट पर बैठे हुए थे। कृष्णा को तो यह शादी करनी नहीं थी, मगर अब हो चुकी है तो अब कुछ कर नहीं सकती थी। वह चुपचाप दिव्यांश के बगल में जाकर बैठ गई। दिव्यांश फ्लाइट में आते के साथ ही उसने अपना लैपटॉप ऑन कर काम करना शुरू कर दिया था। कृष्णा ने जब उससे ऐसे लैपटॉप पर काम करते हुए देखा तो उसने अपने मन में उसे बहुत सारी गालियां दी और गुस्से में से घूरने लगी। थोड़ी देर में फ्लाइट टेक ऑफ करने वाली थी, इसलिए एयर होस्टेस ने आकर सबको सीट बेल्ट लगाने के लिए कहा। एयर होस्टेस के बाद सुनकर दिव्यांश ने अपना लैपटॉप बंद किया और सीट बेल्ट लगाने लगा। दिव्यांश ने अपना शरीर लगा लिया, मगर कृष्णा से सिर बेल्ट नहीं लग रही थी। उसकी सीट बेल्ट थोड़ी सी टाइट थी, इसलिए वह लग नहीं रही थी। दिव्यांश ने जब देखा कि कृष्णा को सीट बेल्ट लगाने में प्रॉब्लम हो रही है तो उसने कृष्णा के बेल्ट लगाने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ा तो कृष्णा ने उसे रोक दिया तो दिव्यांश से अपना हाथ पीछे कर लिया। तभी एयर होस्टेस वहां आ गई और उसने कृष्णा को बेल्ट लगाने में मदद की। सभी अपनी सीटों पर बैठ चुके थे और अब टेक ऑफ के लिए भी अनाउंस हो चुका था। जैसे ही टेक ऑफ के लिए प्लेन स्टार्ट हुआ तभी दिव्यांश का हाथ जोर से पकड़ लिया कृष्णा ने।
कृष्णा के हाथों का स्पर्श अपने हाथों पर महसूस होते हैं। दिव्यांश को एक अलग फीलिंग आई। उसने मुड़कर देखा तो आंखें बंद कर सीट के अपना सर लगाकर बैठी हुई थी। कृष्णा आंखें बंद कर कुछ जल्दी जल्दी बोल रही थी। वह बहुत धीरे धीरे बोल रही थी, मगर दिव्यांश को उसके बाद सुनाई दे रही थी। कृष्णा बोल रही थी, तार आनकन, अपने कृष्णा को बचा लेना प्लीज़, मैं मरना नहीं चाहती थी, जल्दी मुझे आपके पास अभी नहीं आना, थोड़े दिन और रहना है इस दुनिया में। दिव्यांश ने जब उसकी बातें सुनी तो उसके होठों पर हल्की सी हंसी आ गई। दिव्यांश जल्दी कभी नहीं हंसता था, लोग उसे हंसता हुआ आज तक नहीं देखे थे क्योंकि वह हमेशा सीरियस और गुस्से में ही रहता था। लेकिन यह मुस्कान बहुत छोटी थी जो किसी ने नहीं देखी। उसने भी अपना हाथ कृष्णा के हाथ से नहीं हटाया और वैसे ही बैठा रहा। राघवेंद्र जी भी उन दोनों को देखकर मुस्कुरा रहे थे। मेरा भी चुपचाप बसना को देख रहे थे। उसके दिमाग में कुछ चल रहा था, लेकिन वह अपने चेहरे के एक्सप्रेशन नॉर्मल बनाए रखा था। थोड़ी देर में प्लेन हवा में थी। कृष्णा को जब महसूस हुआ कि वह अब सुरक्षित है तो उसने अपनी आंखें खोल और धीरे से अपना सर ऊपर करते हुए अपने मन में कहा, तारांकन तारांकन, थैंक यू, आपने अपनी कृष्णा को बचा लिया। तारांकन तारांकन तारांकन। दिव्यांश वही उसके बगल में बैठा हुआ कृष्णा की हरकतों को चुपचाप देख रहा था। कृष्णा ने जब दिव्यांश की तरफ अपना चेहरा मोड़ा तो उसने देखा दिव्यांश से घूर कर देख रहा है। फिर उसकी नजरें अपने हाथों पर गई जिससे उसने दिव्यांश के हाथों को पकड़ा हुआ था। ये देखते हैं उसने दिव्यांश के हाथों से अपना हाथ छुड़ा लिया और ठीक से बैठ गई और अपना चेहरा खिड़की की तरफ कर लिया और पागलों को देखने लगे। दिव्यांश ने भी कुछ नहीं कहा, वह फिर से अपना लैपटॉप ऑन कर काम करने लगा। थोड़ी देर में दिव्यांश को अपने कंधे पर कुछ बाहर महसूस हुआ तो उसने देखा कृष्णा सो चुकी है और उसका सर उसके कंधे पर है। फिर उसने अपने चारों तरफ देखा तो पाया कि सभी आंखें बंद कर सोए हुए हैं। राघवेंद्र जी, मीरा भी सो चुके थे क्योंकि कल रात बहुत लंबी रात थी, उसके लिए सब रात भर सोए नहीं थे, इसलिए सभी सो चुके थे। शिवाय और सागर भी सो चुके थे। दिव्यांश ने अपना लैपटॉप बंद किया और कृष्णा के सर को अपने कंधे पर अच्छे से रखकर उसके चेहरे पर आई हुई एक लट को उसके कान के पीछे कर दिया और कृष्णा के चेहरे को ध्यान से देखने लगा। दिव्यांश आज एक अलग सुकून महसूस हो रहा था। दिव्यांश के पीछे हमेशा खूबसूरत लड़कियां रहती थी, लेकिन दिव्यांश को उनमें से कभी भी यह एहसास महसूस नहीं हुए जो कृष्णा के पास है। उसे महसूस हो रहा था वह प्यार यार मैं नहीं मानता था और उसके लिए सिर्फ बिजनेस और उसकी फैमिली ही मायने रखती थी, लेकिन आज उसे महसूस हो रहा था कि कृष्णा भी उसके लिए इम्पोर्टेंट हो रही है। कृष्णा के शरीर से आती हुई खुशबू उसे मदहोश कर रही थी। उसे समझ नहीं आया था कि कोई लड़की उसे इस तरह अट्रैक्ट कैसे कर सकती है, मगर जो भी फीलिंग से आ रही थी वह उससे एंजॉय कर रहा था। यह उसकी लाइफ का फर्स्ट एक्सपीरियंस था जब वह किसी लड़की की तरफ अट्रैक्ट हो रहा था।
दिव्यांश ने कृष्णा के हाथों को अपने हाथ में लेकर अपने मन में कहा, तारांकन, मैं प्यार में नहीं मानता हूँ, आज तक मैंने प्यार और इन सब चीज़ पर कभी भरोसा नहीं किया, लेकिन तुम्हें देखकर आज मुझे एक सुकून महसूस हो रहा है जो मैंने पूरी दुनिया में ढूंढा, लेकिन मुझे नहीं मिला। वह सुकून मुझे तुम्हारे पास मिल रहा है। मुझे पता है तुमने यह शादी अपने मन से नहीं बल्कि हालातों की वजह से किया है, लेकिन मुझे इससे कोई मतलब नहीं है। मैं सिर्फ अब इतना जानता हूँ कि तुम आपसे मेरी हो और मेरी ही रहोगी, अब तुम पर सिर्फ मेरा हक है। तो अब तुम मुझसे दूर कभी नहीं जाओगी, हमेशा मेरे साथ रहोगी, मेरा सुकून बनकर। इतना कहकर दिव्यांश ने कृष्णा के हाथों को चूम लिया और आंखें बंद कर बैठ गया। तारांकन, इतना कहकर वह कृष्णा को देखने लगा। दिव्यांश कृष्णा को देखते देखते ही सो गया। क्या कृष्णा दिव्यांश के इमोशंस को समझ पाएगी? क्या इनके रिश्ते में प्यार होगा? दिव्यांश भी कृष्णा के साथ फ्लाइट में सो गया। उसके चेहरे पर एक अलग सुकून था। आज का एक अलग इंसान लग रहा था जो किसी की केयर करता हो, किसी से प्यार करता हो। उसे देख तरह कोई भी नहीं बता सकता इस समय। दिव्यांश बहुत ही ज़्यादा क्रूर और दयाहीन इंसान है। थोड़ी देर में सागर की आंखें खुली तो अपने बॉस को इस तरह देखकर उसे शौक लगा, क्योंकि जो आदमी कभी भी किसी लड़की को अपने आसपास भटकने नहीं देता था, आज वह अपनी वाइफ को इतने अच्छे से ट्रीट कर रहा है। उसने अपने मन में कहा, तारांकन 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 सही कहते हैं लोग, शादी के बाद हर इंसान बदल जाता है और आज मैं सचमुच देख रहा हूँ। फिर वह अपनी आंखें बंद करके सो गया। दिव्यांश जो कृष्णा को अपना सुकून महसूस कर रहा था, उसे अभी तक पता नहीं था वो एक बवंडर को अपने साथ ले जा रहा है। उसने किसी सीधी साधी लड़की से नहीं बल्कि किसी शेरनी से शादी की है जो उसकी जिंदगी रोलर कोस्टर बनाने वाली थी। सूर्यवंशी मेंशन मुंबई। यह मेंशन राघवेंद्र जी ने बनवाया था। यही सूर्यवंशी परिवार रहते थे। अब जानते हैं सूर्यवंशी परिवार में कितने लोग हैं। राघवेंद्र सिंह सूर्यवंशी, उनकी पत्नी जानकी सिंह सूर्यवंशी हेड है। राघवेंद्र जी के दो बेटे, पहला अमरेंद्र सिंह सूर्यवंशी और दूसरा विजेंद्र सिंह सूर्यवंशी है। अमरेंद्र सिंह की पत्नी अंजलि सिंह सूर्यवंशी और उनके तीन बच्चे, पहला और इस घर का सबसे बड़ा पोता दिव्यांश सिंह सूर्यवंशी, फिर दूसरा बेटा रेयांश सिंह सूर्यवंशी और सबसे छोटी बेटी दीप्ति सिंह सूर्यवंशी है। विजेंद्र सिंह सूर्यवंशी और उनकी पत्नी सरिता सिंह सूर्यवंशी और उनके दो बेटे आलोक सिंह सूर्यवंशी और अनमोल सिंह सूर्यवंशी थे। और उनके साथ एक लड़की गिरिजा रहती है, सभी एक साथ ही रहते हैं। गिरिजा एक अनाथ लड़की है। गिरिजा के पापा राघवेंद्र जी के वफादार सेवक थे। एक बार राघवेंद्र जी को दुश्मनों ने घेर लिया था और उनकी जान बचाते हुए उनकी जान चली गई थी। उस समय गिरिजा फाइव साल की थी। गिरिजा की मां बचपन में ही गिरिजा को जन्म देते स्वर्ग सिधार गई थी। जयपुर गिरिजा के पिता का देहांत हो गया तो अनाथ हो गई। इसीलिए राघवेंद्र जी ने गिरिजा को अपने साथ रख लिया था। वह उसकी देखभाल और उसका सारा खर्च उठाते थे। एक चुटकुला और जिंदादिल लड़की है, अपनी जिंदगी खुलकर जीती है। धीरे धीरे बाकी सारे लोगों के बारे में हम जानेंगे वह क्या करते हैं और कैसे है।
सूर्यवंशी मेंशन बहुत बड़ा था और बहुत सुंदर। वह मेंशन नहीं, एक महल की तरह था। उसके हर एक चीज़ पर रॉयल्टी नजर आती थी। उस विला के चारों तरफ हमेशा बॉडीगार्ड तैनात रहते थे। उस मेंशन के आगे एक बहुत बड़ा फूलों का बगीचा, गार्डन, फाउंटेन और मैदान भी था। सूर्यवंशी मेंशन व्हाइट और गोल्डन कलर का था, जो उसे एक और रॉयल लुक देता था। मेंशन के गराज में दुनिया की सारी महंगी महंगी गाड़ियां थीं। इस घर को देखकर ही कोई भी बता सकता था यह घर कितने अमीर इंसान का है। उनके और भी बहुत सारे घर पर, लेकिन ये घर सबसे ज़्यादा स्पेशल था, इसलिए सभी लोग यहीं रहते थे। मेंशन की सिक्योरिटी बहुत ही एडवांस थी। अगर कोई भी इंसान अंदर घुसना चाहे भी तो बिना परमिशन के कुछ नहीं सकता था। घर तीन फ्लोर का था। सबसे ऊपर का फ्लोर दिव्यांश का था। इस फ्लोर पर हर एक चीज़ थी। इस फ्लोर पर swimming pool, study room, gym सब कुछ था, क्योंकि दिव्यांश को ज़्यादा शोर शराबा और ज़्यादा लोगों से बात करना पसंद नहीं था। वह अकेला ही रहना पसंद करता था, इसलिए उसके फ्लोर पर बिना कोई काम के नहीं जाता था। दिव्यांश बहुत ही रिचार्ज टाइप का इंसान था, इसलिए वह लोगों से दूर रहता था और अपने काम से काम रखता था। बाकी दोनों फ्लोरस परिवार के सारे लोगों के कमरे थे। घर के अंदर हॉल में एक बुजुर्ग महिला जिन्होंने ब्लू कलर की सिल्क की साड़ी पहना हुआ था, जो बहुत महंगी लग रही थी। उस बुजुर्ग महिला के बाल सफ़ेद थे, गले में मोतियों की माला, उनकी आंखों पर गोल्डन फ्रेम का चश्मा, हाथों में दो सोने के कंगन पहने हुए थे। वह इस उम्र में भी बहुत ही अच्छी दिख रही थी। उनके हाथों में एक बहुत ही सुंदर नक्काशी की हुई लकड़ी की छड़ी थी। वह उसी छड़ी के सहारे हॉल में आ रही थी। इस उम्र में भी बहुत सुंदर लग रही थी। यह कोई और नहीं, जानकी सिंह सूर्यवंशी थी, दिव्यांश सिंह सूर्यवंशी की दादी माँ और राघवेंद्र जी की धर्मपत्नी। जानकी जी बहुत ही अच्छी और एक समझदार महिला थी। उनके हर एक फैसले को घर के लोग सम्मान देते थे, जिस तरह राघवेंद्र जी के फैसले का सम्मान दिया जाता था। जानकी जी हॉल में आने के बाद वहां पर रखे सोफे पर बैठ गई और कहा कि तारांकन गिरजा अभी तक हमारी चाय क्यों नहीं आई? सुबह के दस बजे बज चुके हैं और तुम अभी तक हमारी चाय लेकर नहीं आई। तुम्हें पता है ना, जब तक हम चाय नहीं पी लेते तब तक हमारे दिन की शुरुआत नहीं होती है। तारांकन तारांकन अपनी नज़र इधर उधर घुमाने लगी। तभी वहां एक नौकर जिसने डार्क ब्लू कलर की यूनिफॉर्म पहनी हुई थी और उसके पॉकेट में भी एक सूर्य का निशान था। ये घर के की यूनिफॉर्म थी। जो भी नौकर सूर्यवंशी मैंसन में काम करते थे उन्हें यही यूनिफॉर्म पहनना होता था। उस उस यूनिफॉर्म में उनके नाम भी लिखे हुए रहते थे ताकि लोग उसे पहचान जाए। अगर किसी को उनका नाम याद नहीं आए तो वह उनका नाम देकर उन्हें अपनी बात बोल सके। एक नौकर ने आकर कहा, तारांकन तारांकन, मैं गिरजा दीदी किचन में चाय बना रही है, वह आती होगी। तारांकन तारांकन तारांकन।
इतना कहकर वहां से चला गया। जानकी जी ने भी अपना सर हाँ हिलाकर बैठ गई। थोड़ी देर बाद एक लड़की ब्लैक कलर की कुर्ती और ब्लैक कलर का प्लाजो पहने बाल खुले हुए, जो कमर से ऊपर तक आते थे, उसका रंग गोरा था, काली आंखें, होठों पर पिंक लिपस्टिक लगाए हुए, दिखने में बहुत खूबसूरत थी। लड़की की उम्र 20 साल होगी। उसके चेहरे पर एक बहुत बड़ी स्माइल थी, जोशी और खूबसूरत बना रहा था। वह किचन से हाथों में चाय की एक ट्रे लेकर वालों में आ रही थी और उसके पीछे कुछ नौकर कुछ नाश्ता लेकर आ रहे थे। ये लड़की गिरिजा थी, जो दादी जी के लिए चाय लेकर आ रही थी। गिरिजा जानकी जी के पास चाय लेकर आती है और टेबल पर रख देती है। गिरिजा चाय निकालते हुए जानकी जी से बोली, आ गई आपकी चाय दादी माँ, मेरे होते हुए आपको चाय के लिए या किसी चीज़ के लिए देरी हुई है जो आज होगी तो आप इतनी टेंशन क्यों लेती हैं? तारांकन। ये कहकर गिरिजा ने चाय निकालकर जानकी जी को चाय निकालकर उनकी तरफ बढ़ा दिया। दादी जी ने चाय लेते हुए गिरिजा से कहा, तारांकन तारांकन तारांकन, मुझे पता है तुम्हारे होते हुए मुझे अपने खाने और दवाई की चिंता नहीं करनी है, मुझे तो बस चाय जल्दी चाहिए थी। तारांकन तारांकन। इतना कहकर वो चाय पीने लगी। फिर कुछ सोचते हुए गिरिजा से बोली, वैसे ही तुम्हारी बात दादाजी से हुई है कल शाम के बाद। तारांकन। जानकी जी की बात सुन गिरिजा ने कहा, नहीं दादी माँ, मेरी उनसे कल शाम के बाद से कोई बात नहीं हुई। गिरिजा की बात सुन जानकी जी को थोड़ी टेंशन होने लगी। फिर उन्होंने कहा, मेरी भी बात उनसे कल शाम के बाद से नहीं हुए और उन्होंने भी वापस मुझे कॉल नहीं किया। उन्होंने कहा था वह शादी में से आने के बाद कॉल करेंगे। उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह। जानकी जी को टेंशन लेते हुए देखकर गिरिजा ने उन्हें मुस्कुराते हुए कहा, आप टेंशन मत लीजिए, वह लोग अब मुंबई आने वाले होंगे क्योंकि समय तो हो चुका है और उन्होंने कहा भी था वह सुबह फ्लाइट लेकर आ जाएंगे। शायद वह थक गए होंगे इसीलिए कॉल नहीं किया होगा और उनके साथ दिव्यांश भैया भी तो है, तो आप टेंशन मत लीजिए। उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह। तब जानकी जी ने कहा, तारांकन हाँ, मुझे दिव्यांश के होते हुए उनकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तुम सही कह रही हो, शायद थकान की वजह से ही कॉल नहीं किया होगा और वह लोग फ्लाइट में होंगे। गिरिजा ने मुस्कुराते हुए कहा, तारांकन तारांकन तारांकन, हाँ वह लोग फ्लाइट में होंगे दादी माँ, इसीलिए कॉल नहीं लग रहा होगा। वह लोग मुंबई पहुंचते हैं आपको पक्का फ़ोन करेंगे और मेरे ख्याल से तो अब तक वह लोग मुंबई पहुंचने वाले होंगे तारांकन। गिरिजा की बात सुन दादी माँ ने कहा, हाँ ऐसा ही होगा। फिर कुछ सोचते हुए दादी ने कहा, कब तक हम सबकी शादियों में जाते रहेंगे, हमारे घर में कब शादी होगी पता नहीं, कब मेरे दिव्यांश की शादी होगी। उसे तो कोई भी लड़की पसंद ही नहीं आती है, पता नहीं बुढ़ा होगा तब ये लड़का का शादी करेगा, मुझे अपने पर पोते को देखने का ख्वाब ख्वाब ही रह जाएगा लगता है। उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह। जो बात कहते हुए जानकी जी के आंखों में उदासी और चेहरे पर चिंता थी।
जानकी जी की बात सुनकर गिरिजा ने कहा, ऐसा नहीं होगा दादी माँ, चिंता मत करिए, दिव्यांश भैया भी जल्दी शादी कर लेंगे, मुझे तो ऐसा लगता है। अगर ऐसा हो कि दिव्यांश भैया जिस शादी में गए हैं उसी शादी में उन्हें एक लड़की पसंद आ जाए और वह उसी मंडप में शादी करके आ जाए तो कैसा होगा, तो आपको चिंता करने की जरूरत ही नहीं होगी। और अगर वह शादी करके नहीं भी आते हैं तो भी जल्दी उनकी शादी हो जाएगी, या मेरा मन कहता है। गिरिजा की बात सुनकर मुस्कुराते हुए दादी ने कहा, अगर ऐसा हुआ तो मैं भगवान को छप्पन भोग से आऊंगी और तुझे जो चाहिए वह भी दूंगी, मगर ऐसा पता नहीं होगा या नहीं हुआ होगा, मुझे तो बस अपने पर पोते को देखना है, लेकिन ये दिव्यांश है कि शादी करने के लिए तैयार ही नहीं होता है। उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह। दादी की बात सुनकर गिरिजा ने कहा, सच में अगर अगर दिव्यांश भैया की शादी हो जाती है जो मैं चाहूंगी आप मुझे देंगी? तो दादी ने गिरिजा के खुश होते हुए चेहरे को देखकर कहा, हाँ जो मांगोगी मैं तुम्हें मिल जाएगा, मगर उसके लिए दिव्यांश की शादी होने भी तो जरूरी है, अगर दिव्यांश की शादी नहीं हुई तो तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा। उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह। ये सब बात करते हुए दादी जी चाय पी रही थी और गिरिजा अपने मन में भगवान से दिव्यांश की अब जल्दी शादी होने की प्रार्थना करने लगी ताकि जो वह चाहती है उसे मिल जाए। तभी सीढ़ियों से एक औरत नीले रंग की डिजाइनर साड़ी पहने, बालों में जुड़ा, मांग में सिंदूर, हाथों में बैंगल्स पहने हुए नीचे आते हुए कहती है, आपके पोते के लिए भगवान ने कोई अच्छी लड़की बनाई होगी और अच्छी चीज़ों को मिलने में थोड़ा तो समय लगता है ना, इसलिए आप चिंता मत करिए, हमारे दिव्यांश को जरूर कोई ना कोई लड़की पसंद आ जाएगी। यह महिला कोई और नहीं अंजलि सिंह सूर्यवंशी है, दिव्यांश की माँ। अंजलि सिंह सूर्यवंशी एक फैशन डिज़ाइनर है। उनकी डिज़ाइन की हुई ड्रेसेस कोई आम लोग नहीं खरीद सकते थे, वह बहुत महंगी होती है। उनकी ड्रेसेस खासकर अमीर खानदानों की लोग और फिल्म सेलिब्रिटीज ही खरीदते हैं। उनका ब्रांड इंडिया ही नहीं दूसरे कंट्री में भी फेमस है। उन्होंने अपने नाम पर है फैशन इंडस्ट्री में अपना नाम किया है। उन्होंने बिना सूर्यवंशी टाइटल का यूज़ किए कामयाबी पाई है। इनके फैशन शो में बहुत सारी सेलिब्रिटीज वॉक करते हैं। यह इंडिया की फेमस डिज़ाइनरों में से एक है। वह जितनी अच्छी डिज़ाइनर है उतना ही अच्छी इंसान भी है। वह जल्दी कभी किसी के साथ गलत व्यवहार नहीं करती हैं। वह सबका सम्मान करती हैं। इतना कहकर माँ जानकी जी के पास आकर बैठ जाती है और गिरिजा को अपने लिए चाय निकालने का इशारा करती है कि जब इसे सारे को समझकर चाय निकालने लगती है अंजलि जी के लिए। अंजलि जी की बात सुनकर जानकी जी ने कहा, हाँ तुम्हारे बेटे के लिए कृष्ण भगवान ने ही अपना स्वरूप ही ना भेज दिया हो, इसीलिए उसे आने में देर हो रही है। उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह। जानकी चाहिए बात करते हुए थोड़े गुस्से में लग रही थी क्योंकि दिव्यांश को कभी भी किसी लड़की के बारे में मिलवाने और बात करवाने की कोशिश करते थे तो वह बहुत गुस्सा हो जाता था। दिव्यांश को बिल्कुल पसंद नहीं था कि कोई उसके शादी के बारे में बात करे। गिरिजा ने भी उन्हें चाय दी। फिर दादी जी चाय पीने के साथ कुछ सोचने लगी। फिर उन्होंने अंजलि जी को देखकर बोला, तुम्हारे बेटे में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना? कोई उसे लड़कियों की जगह लड़के तो पसंद नहीं है ना? कर ली मैंने टीवी में देखा था इसलिए मैं तुमसे पूछ रही हूँ।
अंजलि जी जो अभी चाय मुंह में लिया ही था, उनकी बात सुनकर खांसी आ गई और वह खांसने लगी खांसने लगी। जब गिरिजा ने अंजलि जी को वश खांसते हुए देखा तो वह उनकी पीठ थप थप आने लगी। कुछ देर बाद वह ठीक हुई। अंजलि जी अजीब नजरों से जानकी जी को घूर रही थी। तब उन्होंने दादी जी को देखते हुए कहा, क्या माँ आप कैसी बातें कर रही है? मेरे बेटे को लड़कियां ही पसंद है, उसे लड़कों में इंटरेस्ट नहीं, मैं दावे के साथ कर सकती हूँ, उसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। दादी जी कुर्ते में कहती है, हाँ इसीलिए आज तक तुम्हारे बेटे की एक भी गर्लफ्रेंड नहीं है, तूने ही तो उसे कितनी सारी लड़कियों से उसे मिलवाया है, लेकिन उसने किसी से ढंग से तक बात की, ऊपर से उनकी इंसल्ट कर कर आ जाता है। अपने आसपास में किसी लड़की को देखना बर्दाश्त नहीं करता है, हमेशा लड़कों के आसपास ही रहता है, तो अब मैं क्या करूं? अगली जी अभी उन्हें कुछ कहने वाली थी, तभी जानकी जी का फ़ोन बजता है। फ़ोन में राघवेंद्र जी का नाम शो हो रहा था। ये देखकर दादी ने कॉल जल्दी से उठा लिया। ऑन the call. दादी जी फ़ोन उठाते के साथ कहती हैं, आपका फ़ोन क्यों नहीं लग रहा था? आप ठीक, सब ठीक तो हैं? आप सब कब तक घर पहुंच रहे हैं? आपको तो मेरी चिंता ही नहीं है, मैं आपको कब से कॉल कर रहा हूं, कॉल ही नहीं लग रहा है। आपको एक बार बताना तो चाहिए था ना कि आप कब वापस आ रहे हैं, मुझे कितनी चिंता हो रही है। दादी जी ने सवालों की झरिया लगा दी थी। दादाजी को तो बोलने का मौका भी नहीं दे रही थी। फिर दादी जी अपने सवाल खत्म कर कर चुप है। राघवेंद्र सिंह जी ने जानकी जी के सवाल सुनकर गहरे सांस ली। फिर राघवेंद्र जी ने कहा, जानकी तुम चुप होगी तब तो मैं कुछ बोलूँगा, मैं ठीक हूँ और हम सब बिल्कुल ठीक हैं और हम लोग मुंबई एयरपोर्ट पर पहुँच चुके हैं। मैंने यही तारांकन तारांकन इतना ही कहा था कि दादी जी ने बीच में अपना झूठा गुस्सा दिखाते हुए बोले, तो क्या मैं ज़्यादा बोलती हूँ? ठीक है, आज के बाद मैं आपकी और किसी की फिक्र ही नहीं करूँगी और ना ही कुछ बोलूँगी। इतना कहकर दादी जी ने गुस्से में अपना मुंह फुला लिया। तो राघवेंद्र जी ने कहा, ठीक है, आप गुस्सा बाद में हो लीजिएगा, लेकिन जिसके लिए मैंने आपको कॉल किया है वह बात तो मैं आपको बता दूं। तो जानकी जी ने कहा, कौन सी बात आप बताने वाले हैं? उनकी आवाज़ सुनकर राघवेंद्र जी ने बोला, मैंने ये बताने के लिए आपको फ़ोन किया है कि आप गृह प्रवेश की तैयारी करिए। दिव्यांश ने शादी कर ली है और हम और दिव्यांश आपकी पोता बहू को घर लेकर आ रहा है। उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह। राघवेंद्र जी की बात सुनकर दादी जी के हाथ से फ़ोन छूटकर नीचे गिर गया और वह शाक से सामने देखने लगी। ये देखकर गिरिजा और अंजलि जी परेशान हो गई कि दादाजी ने ऐसी कौन सी बात कर दी जो उनके हाथों से फ़ोन छूट गया। अंजलि जी को दिव्यांश की चिंता होने लगी, कहीं दिव्यांश को कुछ हो तो नहीं किया। दादी जी का शौक एक्सप्रेशन देखकर सबको घबराहट होने लगी। गिरिजा ने जल्दी से फ़ोन लिया और स्पीकर पर फ़ोन लगा दिया। उधर से दादाजी की आवाज़ आई, तुम सुन रही हो जानकी, हेलो सुन रही हो?
गिरिजा उनकी बात सुनकर राघवेंद्र जी से बोला, दादाजी, मैं गिरिजा बोल रही हूँ, दादी को आपने ऐसा क्या बोला जो उनका फ़ोन नीचे गिर गया, सब ठीक तो है ना? आप ठीक तो हो ना? दिव्यांश भैया ठीक तो है ना? Quote quote quote. तुम उधर से दादाजी ने मुस्कुराते हुए गिरिजा को जवाब दिया, मैंने सिर्फ जानकी वह सिर्फ ये बताया है कि दिव्यांश की शादी हो गई है और हम बहू को लेकर घर आ रहे हैं, इसलिए जल्दी से गृह प्रवेश की तैयारी करो, कोई कमी नहीं होनी चाहिए गृह प्रवेश में, अभी हम मुंबई एयरपोर्ट से निकलने वाले हैं। इतना कहकर उन्होंने फ़ोन काट दिया। वहीं तीनों लेडीज शॉक हो गई। उन्हें तो समझ में नहीं आ रहा था वह जो सुन रही है वह सच है या एक सपना। गिरिजा ने अपने आप को चिमटी काटी तो उसके मुंह से आवाज निकली, आ। गिरिजा की आवाज़ सुनकर सभी होश में आए और तब गिरिजा ने कहा, क्या ये सपना नहीं हकीकत है? क्या सच में दिव्यांश भैया ने शादी कर ली? जोर से चिल्लाए। जानकी जी ने कहा, हाँ आज लगता है भगवान ने हमारी बात सुन ली है, इसीलिए तो भगवान ने मेरे नालायक पोते को शादी करवा दी। फिर गिरिजा को देखते हुए कहा, आज तुम्हारी जुबान पर सरस्वती विराजमान थी, इसीलिए तेरी कही हुई बात सच हो गई। अंजलि जी ने उन्हें जवाब देते हुए कहा, अभी तो आप मेरे बेटे को कुछ और ही साबित करने पर तुली हुई थी माँ। मेरे बेटे ने शादी कर ली है तो अब आपको भरोसा तो हो गया ना, मेरा बेटा ही है, उसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह। तो दादी जी ने मुंह बनाते हुए कहा, तो इसमें गलत क्या कहा था मैंने? तुम्हारे बेटे ने आज तक किसी लड़की की तरफ देखा था? भगवान ने कम से कम थोड़ी तो बुद्धि दी उसे, वह शादी करके आना है और तुम यहाँ बैठी हो, जाकर जल्दी से गृह प्रवेश की तैयारी करो। और तुम अब सास बन चुकी हो तो अपनी तुम्हारी जिम्मेदारियां भी अब बढ़ चुकी है। उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह। जानकी जी की बात सुनकर सभी मुस्कुरा है। उनकी बात सुनकर अंजलि जी ने जानकी जी के गले लगते हुए कहा, माँ मुझे सच में विश्वास नहीं हो रहा है कि दिव्यांश ने शादी कर ली है और मेरी बहू घर आने वाली है। अब मैं भी आपकी तरह अपनी बहू पर हुक्म जताऊंगी। उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह। जानकी जी ने अंजलि जी को अलग किया और कहा, क्या मैं तुम्हारे ऊपर हुक्म चलाती हूँ? अंजलि जी ने उन्हें प्यार से कहा, नहीं माँ, आप तो मुझसे अपने बेटे से भी ज़्यादा प्यार करती है, वह तो मेरी खुशी के मारे ये सब बातें निकल गई, आप गुस्सा मत होना, आप तो मेरी माँ हो। फिर से जानकी जी के गले लग गई। अंजलि जी की बात सुनकर जानकी जी ने कहा, हाँ समझ गई, अब चलो जाओ जल्दी से बहू के प्रवेश की तैयारी करवाओ, कोई कमी नहीं होनी चाहिए। अंजलि जी ने कॉन्फिडेंस के साथ कहा, मैं अपनी बहू की ऐसी एंट्री करवाऊंगी कि लोग देखते रह जाएंगे, मुझे तो अपनी बहू से मिलने की बहुत ज़्यादा उत्सुकता हो रही है, मेरे बेटे की पसंद कैसी है मुझे भी देखना है, मुझे इतना तो पता है मेरे बेटे को अगर वह पसंद नहीं होती तो दिव्यांश कभी भी शादी नहीं करता। जानकी जी ने कहा, हाँ हाँ ठीक है, पहले तुम उसके आने की तो तैयारी करो और गिरिजा तुम भी अंजलि के साथ जाकर तैयारी करो, नहीं तो तुम्हारे दादाजी नाराज हो जाएंगे। उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह। जानकी जी की बात सुनकर गिरिजा ने कहा, बिल्कुल दादी माँ बिल्कुल, मैं अपनी भाभी की ग्रैंड एंट्री करवाऊंगी, मुझे तो यकीन है वो करोड़ों में एक होंगी, तभी तो मेरे दिव्यांश भैया ने शादी की है।
इतना कहकर अंजलि जी और गिरिजा नौकरों को गृह प्रवेश की सारी तैयारी करने के लिए कहने चली गई और सबको अपना अपना काम बताने के लिए, क्योंकि उनके पास बहुत कम समय था तैयारियां करने के लिए। जानकी जी वहीं बैठे सोफे पर भगवान को धन्यवाद कर रही थी। सभी नौकर जल्दी जल्दी अपना काम करने लगे जो उन्हें बताया गया था। उन सबको भी जानकर बहुत खुशी हुई। मुंबई एयरपोर्ट। दिव्यांश की फ्लाइट लैंड हो चुकी थी, मगर कृष्णा अभी तक सो रही थी। दिव्यांश के कंधों पर अपना सर रखकर एयर होस्टेस ने कृष्णा को जगाने के लिए कहा था, मगर दिव्यांश ने उसे नहीं जगाया और उसकी सीट बेल्ट फिर से खुद ही बांधी। कृष्णा के लिए कल रात शादी के कारण नहीं सोई थी, इसीलिए वह गहरी नींद में सो रही थी। राघवेंद्र जी ने दिव्यांश से कहा, हम लोग पहले ही घर जा रहे हैं, तुम बहू को लेकर आ जाना। ये कहकर दादाजी ने मीरा को अपने साथ लेकर चले गए। मीरा ने जाते समय एक बार कृष्णा की ओर देखा, फिर आगे राघवेंद्र जी के साथ चली गई। सागर और शिवाय अभी तक प्लेन में ही दिव्यांश के साथ, क्योंकि वह अपने बॉस के साथ ही जा सकते थे। दिव्यांश कृष्णा को नींद से नहीं जगाना चाहता था, मगर अब उसे कृष्णा को जगाना ही पड़ा, क्योंकि अगर वह कृष्णा को नींद से नहीं जगाएगा तो वह घर कैसे पहुंचेंगे। अगर वह चाहता तो वो अपनी गोद में उठाकर ले जा सकता था, लेकिन वह अभी नहीं कर सकता था, क्योंकि अगर उसने कृष्णा को अपनी गोद में उठाकर ले गया तो शायद कृष्णा गलत मान जाए थी और वह अभी तक कृष्णा अच्छे से नहीं जानता था, इसलिए उसके रिएक्शन को लेकर दिव्यांश को डर लग रहा था कहीं वह उसे गलत नहीं समझ ले। दिव्यांश ने कृष्णा अपने कंधे से हटाकर उसे सीट पर ठीक से बैठाने लगा। दिव्यांश की नज़र फिर से कृष्णा के चेहरे पर चली गई। दुल्हन के रूप में बहुत खूबसूरत लग रही थी। दिव्यांश का मन कर रहा था वही ही कृष्णा को देखते रहे। दिव्यांश अभी भी कृष्णा के चेहरे में खोया हुआ था कि कृष्णा की नींद खुल गई। वह अपनी आंखें खोलकर देखा तो उस समय दिव्यांश का चेहरा कृष्णा के सामने था। कृष्णा जो अभी अभी नींद से जागी थी, दिव्यांश का हैंडसम सा चेहरा देखकर हल्का सा मुस्कुरा दी। दिव्यांश एक प्रिंस की तरह लगता था। उसके चेहरे का नयन नक्श बिल्कुल ही परफेक्ट थे, जो किसी भी लड़की को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकता था। कृष्णा को लग रहा था वह अभी भी सपना देख रही है और उसके सपनों का राजकुमार उसके सामने है। कृष्णा दिव्यांश की ग्रे आंखों में खो गई। दिव्यांश भी कृष्णा की भूरी आंखों में खो गया। फिर वह जल्दी से होश में आया, कहाँ चलो, प्लेन लैंड हो चुकी है, अब हमें घर के लिए निकलना है, हमें लेट हो रहा है। दिव्यांश की आवाज़ जब कृष्णा के कानों में पड़ी तब जाकर उसे होश आया। वह सपना नहीं हकीकत है और जिस इंसान को वह अपना सपनों का राजकुमार समझकर मुस्कुरा रही है वह उसके जीवन में एक डेविल है जिसने उससे उसकी आज़ादी छीन लिया। ये याद आते ही कृष्णा के चेहरे पर मुस्कुराहट चली गई और थोड़ा गुस्सा उसके चेहरे पर दिखने लगा। दिव्यांश ने उसके गुस्से को ज़्यादा ध्यान न देते हुए खड़ा हो गया। कृष्णा भी अपना लहंगा संभालते हुए दिव्यांश के पीछे चली गई। कृष्णा के पैरों की पायल की आवाज़ दिव्यांश के कानों में जा रही थी। वह उसे सुनते हुए है आगे जा रहा था उन दोनों के पीछे और आगे बॉडीगार्ड पूरी फौज चल रही थी। उन लोगों ने वीआईपी गेट से एग्जिट किया। थोड़ी देर में कृष्णा और दिव्यांश एयरपोर्ट से बाहर निकल गए, जहां उनकी गाड़ियां लगी थी। बॉडीगार्ड ने दरवाज़ा खोला और तो दिव्यांश ने कृष्णा को बैठने के लिए इशारा किया।
कृष्णा अपने चारों तरफ देख रही थी जैसे वह किसी को ढूंढ रही हो। दिव्यांश कृष्णा को ऐसे देखते हुए देखकर समझ गया कि वह राघवेंद्र जी और मीरा को ढूंढ रही है तो उसने कृष्णा से कहा, दादाजी और मीरा पहले घर के लिए निकल चुके हैं, अब हमें भी निकलना चाहिए। दिव्यांश की बात सुनकर कृष्णा को गुस्सा आ रहा था, फिर वह अपना मुंह बनाकर कार में बैठ गई। उनकी गाड़ियां मुंबई एयरपोर्ट से निकलकर मुंबई की सड़कों पर दौड़ने लगी। सूर्यवंशी मेंशन एयरपोर्ट से थोड़ा दूर था, इसलिए उन्हें थोड़ा टाइम लगने वाला था घर पहुंचने के लिए। शिवाय अभी दिव्यांश के कार में ही बैठा हुआ था और सागर दूसरी कार में अपने घर के लिए निकल गया क्योंकि थोड़ी देर में उसे ऑफिस पहुंचना था। आज एक जरूरी मीटिंग थी, इसलिए वह एयरपोर्ट से अपने घर चला गया। कार का ड्राइवर सौरभ, जो उन्हीं की उम्र का था, वह बार बार आईने में कृष्णा को देख रहा था। उसे विश्वास नहीं हो रहा था कि उनका बॉस जो लड़की से दूर भागता था उसने शादी कर लिया। उसके एक्सप्रेशन देखकर शिवाय ने उसे आगे की ओर देखकर गाड़ी चलाने का इशारा किया। दिव्यांश अभी अपने फोन में लगा हुआ था और कृष्णा कार की खिड़की से बाहर मुंबई शहर को देख रही थी और अपने किस्मत के बारे में सोच रही थी। वह कहां से कहां पहुंच गई। क्या उसने एक शादी तोड़ने के लिए इतनी मेहनत की? सबूत ढूंढे किसे शादी ना करना पड़े, लेकिन उसी मंडप पर सिर्फ दूल्हा चेंज हुआ और उसके साथ शादी करनी पड़ी। उसे अपने किस्मत पर हंसी भी आ रही थी और रोना भी आ रहा था। उसने कभी नहीं सोचा था जो आज उसके साथ हुआ। दिव्यांश थोड़ा सा फोन से हटकर अपने साइड में देखा तो कृष्णा खिड़की से बाहर देख रही थी तो वह उसे ही देखने लगा। अपना काम पूरी तरह से भूलकर कर इस समय कृष्णा के चेहरे पर उसकी कुछ लेटें आ रही थी जो हवा के कारण आगे पीछे हो रही थी। दिव्यांश बस उसे अपने ग्रे आंखों से एक तक निहारने लगा। जब कृष्णा को एहसास हुआ कि कोई उसे देख रहा है तो उसने अपना चेहरा दिव्यांश की तरफ मोड़ा, जिसे देखकर दिव्यांश ने जल्दी से अपना चेहरा उससे हटाकर फोन में लगा दिया। कृष्णा ने उसे अपने ऊपर घूरते हुए नहीं देख पाए और फिर से खिड़की के बाहर दिखने लगी। थोड़ी देर में दिव्यांश की कार सूर्यवंशी मेंशन पहुंची तो बॉडीगार्ड ने उसके घर का दरवाज़ा खुला। दरवाज़ा खुलने के बाद दिव्यांश कार से बाहर निकला और कृष्णा को अपना हाथ दिया निकलने के लिए। कृष्णा को सचमुच कर अपने हैवी लहंगे से बहुत प्रॉब्लम हो रही थी, इसलिए उसे अपना हाथ सहारे के लिए दिया। कृष्णा को ना चाहते हुए भी मजबूरी में दिव्यांश का हाथ थामना पर उसका हाथ थाम कर बाहर निकले। जब वह बाहर निकली तो अपने सामने उस माहौल से जैसे घर को देखकर बस गई, चौंक गए। उसने अपना सर उठाकर घर की तरफ देखा, फिर दिव्यांश की तरफ। दिव्यांश ने अभी तक उसका हाथ थामा हुआ था, वह उसे अपने साथ अंदर ले जाने लगा। कृष्णा भी उसके साथ चली गई। वह अभी सूर्यवंशी मेंशन के बाहर ही सब कुछ देख रही थी। उसने नहीं सोचा था कि सूर्यवंशी इतना सुंदर होगा। कृष्णा अभी चल ही रही थी तभी उसे सामने मीरा दिखाई दी। दिव्या जो उसका हाथ पकड़कर उसे ले जा रहा था, कृष्णा के रुकने से वह भी रुक गया। फिर उसने कृष्णा को देखा, क्यों वह रुक गई। कृष्णा अभी सामने देख रही थी। उसने कृष्णा की नजरों का तो उसकी नज़र भी मीरा पर चली गई। कृष्णा ने सवालिया नजरों से मीरा को देखा तो मीरा उसके पास आ गई।
कृष्णा उससे पूछना चाहती थी, वह घर के अंदर क्यों नहीं गई, वह बाहर यहाँ क्यों खड़ी है, क्या किसी ने से कुछ कहा? कृष्णा ने अभी कुछ कहा नहीं था, मगर उसकी नज़रें उसके सारे सवालों के बारे में मीरा को बता रही थी। तो मीरा उसके पास आए और उससे कहा, मैं तुम्हारा इंतजार कर रही थी, तुम जब तक इस घर में नहीं जाओगी तो मैं इस घर में कैसे जाऊंगी, इस घर में तुम्हारा पहला हक है जाने का, फिर मैं चली जाऊंगी। उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह। उसकी बात सुनकर कृष्णा ने मुस्कुरा दिया। वह मीरा को जानती थी, मीरा हमेशा उसके साथ रहती है, जब तक अंदर नहीं जाएगी तब तक वह भी अंदर नहीं जाएगी। दिव्यांश ने फिर कृष्णा की तरफ देखते का चलो और सामने दिखाते हुए कहा, सभी हमारा इंतजार कर रहे हैं। दिव्यांश के कहने पर जब कृष्णा ने सामने देखा तो सामने बहुत सारे लोग खड़े थे। उसे लेकर दरवाजे के पास पहुंचा तो दरवाजे पर जानकी जी, अंजलि जी, सरिता जी, दीप्ति, गिरिजा, आलोक और अनमोल और राघवेंद्र जी खड़े थे। सब दिव्यांश और कृष्णा को देखकर मुस्कुरा रहे थे। अंजलि जी के हाथों में आरती की थाल थी, सब उनका बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। अंजलि जी ने दिव्यांश को वहीं खड़े रहने को कहा, फिर सबकी नज़र कृष्णा पर चले गए। कृष्णा इस समय दुल्हन के जोड़े में बहुत खूबसूरत लग रही थी। उसकी मांग में दिव्यांश के नाम का सिंदूर और गले में मंगलसूत्र उसे और भी खूबसूरत बना रहा था। उसके खूबसूरत चेहरे को निहारने लगे। इसी ने तो व्यास की तरफ दिव्यांश की तरफ देखा तक नहीं, सब बस एक तक कृष्णा को देख रहे थे। जब कृष्णा ने सबको अपनी ओर एकटक लगाए हुए देखा तो उसे घबराहट होने लगे। उसे आज तक कभी घबराहट नहीं हुई थी। उसने हर एक मुसीबत का सामना किया था, हर एक प्रस्तुति का, मगर आज वो उनकी नज़रों के कारण थोड़ी सी घबरा गई थी। इसलिए दिव्यांश ने जो हाथ कृष्णा को पकड़ रखा था उस पर अपनी पकड़ थोड़ी मजबूत कर ली। दिव्यांश जो अभी उन सबको देख रहा था, कृष्णा को देखते हुए उसे जब महसूस हुआ कि कृष्णा ने उसका हाथ थोड़ा मजबूती से पकड़ लिया है तो उसने कृष्णा की तरफ देखा जो थोड़ी सी घबराई भी लग गई थी। तो दिव्यांश ने फिर अपने परिवार की तरफ देखते हुए कहा, आप लोग हमें अंदर आने देंगे या हमें पारी रखने का इरादा है? उसकी बात सुनकर सब अभी होश में आए, सभी के चेहरे पर मुस्कान आ गई। सबको देखा ऐसा लगा था सबको कृष्णा एक ही नज़र में पसंद आ गई थी। अंजलि जी ने अपने हाथों में पकड़ी हुई थाल से पहले उन दोनों को टीका लगाया, फिर फूल बरसाए और और उनकी आरती उतारी। आज सभी घरवाले दिव्यांश की शादी को लेकर बहुत खुश थे, खासकर उसके भाई बहन सबके ओठों की मुस्कान जा नहीं रही थी। सबको अभी तक भरोसा नहीं हो रहा था कि जो सामने है सच है या सपना। अंजलि जी ने दिव्यांश और कृष्णा की आरती उतारकर दरवाजे के बीचों बीच रखा चावल से भरा हुआ कलश की तरफ इशारा करते हुए कहा, बेटा इस कलश को अपने दाएं पैर से गिराकर अंदर आओ, फिर आगरा के थाल में पैर रखकर आना। फिर अंजलि जी ने देखा कि दिव्यांश अभी कृष्णा कहा था वह तो उनके चेहरे पर एक शरारती मुस्कान आ गई और उन्होंने जान किसी की तरफ इशारा किया। जानकी जी ने जब अंजलि जी के इशारे को समझा और उस और देखा तो वह भी देखकर उनकी मुस्कान भी बड़ी हो गई। फिर जानकी जी ने दिव्यांश को थोड़ा चिढ़ाने के लिए कहा, मेरा पोता तो शादी के बाद प्रति बदल गया है, अब मुझे कौन पूछेगा, अब तो दिव्यांश मुझ पर ध्यान भी नहीं देगा।
दिव्यांश उनकी बात को नहीं समझ पाया और उसने नासमझी में जानकी जी को देखा और उसने कहा, आप ऐसी बात क्यों कर रही है दादी, मैं आप पर क्यों नहीं ध्यान दूंगा तो? और अपने नासमझी में जानकी जी से पूछ लिया। जानकी जी ने उसके और कृष्णा के हाथ की तरफ इशारा करते हुए कहा, इसीलिए कि अब तुम की अब तुम अपनी बीवी पर ही ध्यान दोगे, मुझ पर क्यों दोगे? आप सबकी नज़र भी दिव्यांश और कृष्णा के हाथों पर चले गए, जिसे देखकर सभी को हंसी आ गए। उन सबको अभी तक नहीं विश्वास हो रहा था दिव्यांश एक ही दिन में इतना बदल गया। जब दिव्यांश और कृष्णा ने उनका इशारा समझा तो ऑकवर्ड हो गया और उन्होंने अपना हाथ छुड़ाकर खराब है। फिर कृष्णा ने अपना लहंगा संभालते हुए चावल से भरे ग्लास को अपने पैर से गिराया, फिर अपने पैर घर में रखने वाली थी तो दादी जी ने उसे रोक दिया। सूर्यवंशी मेंशन में दिव्यांश और कृष्णा का गृह प्रवेश हो रहा था। वह घर के अंदर है, आने के लिए अपना पैर आगे बढ़ाया ही था तो दिव्यांश की दादी ने कृष्णा को रोक लिया। सभी दादी जी की ओर अचंभित होकर देखने लगे। ऐसे दादी जी को रोकते हुए देखकर राघवेंद्र जी ने कहा, जानकी तुमने बहू को अंदर आने से क्यों रोका? उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह। तो दादी जी ने मुस्कुराते हुए कहा, क्योंकि आपका पोता मेरी बात सुनकर शर्मा कर अभी भी वहीं खड़ा है और गृह प्रवेश दोनों को साथ में करना होता है, ना कि अकेले, इसलिए मैंने कृष्णा को रोका। उनकी बात सुनकर सबने चैन की सांस ली। फिर सामने दिव्यांश की ओर देखा तो दिव्यांश भी कृष्णा के साथ आगे आकर खड़ा हो गया। कृष्णा भी उनकी बात सुनकर थोड़ा डर गई थी। फिर जब उसने दादी जी की बात सुने तो थोड़ा शांत हुई। फिर दिव्यांश और कृष्णा ने दरवाजे के अंदर एक साथ पैर रखे। कृष्णा ने आलता के थाल में अपना पैर रखकर घर के अंदर चली गई। जब उसने सूर्यवंशी मेंशन को देखा तो उसकी आंखें और बड़ी हो गई, क्योंकि सूर्यवंशी मेंशन जीतना बाहर से खूबसूरत था, उससे ज़्यादा खूबसूरत वह अंदर से था। मीरा को भी राघवेंद्र जी ने अंदर आने का इशारा किया तो वह भी कृष्णा के पीछे पीछे आ गई। मीरा ने भी सूर्यवंशी मेंशन को देखा तो उसकी भी आंखें बड़ी हो गई, क्योंकि वहां का हर एक सामान रॉयल था और बहुत ही एक्सपेंसिव था। वहां कर्टन से लेकर हर एक चीज़ और वह बहुत ही खूबसूरती से सजाया गया था। जब वह लोग हॉल के अंदर आए हैं तो जानकी जी ने अंजलि जी से कहा, अंजलि बेटा, सबसे पहले तुम दिव्यांश और बहू को भगवान जी का आशीर्वाद लेने के लिए मंदिर लेकर जाओ जब तक हम लोग हॉल में बैठे हैं। जानकी जी की बात सुनकर अंजलि जी ने अपना सिर हाँ में हिलाया और कहा, ठीक है माँ, मैं पहले इन दोनों को मंदिर ही लेकर जाती हूँ। अंजलि जी दिव्यांश और कृष्णा को लेकर मंदिर की ओर चली गई। उनके साथ गिरिजा भी मंदिर की ओर चली गई। यह मंदिर घर में ही बना हुआ था। मैं मंदिर बिल्कुल सफ़ेद संगमरमर के पत्थर से बनाया हुआ था। उस पर बहुत ही सुंदर कार्य लिखी हुई थी। मंदिर की छत और पिलर में भी बहुत सुंदर और महीन कारीगरी की हुई थी। उसे पूरी तरह फूलों से सजाया हुआ था। अंजलि जी ने दिव्यांश और कृष्णा को भगवान के सामने खड़ा कर दिया और कहा, भगवान से अपने नए रिश्ते की शुरुआत के लिए आशीर्वाद ले लो ताकि वह तुम्हारा साथ हमेशा बनाए रखे, तुम्हारे जिंदगी में हमेशा खुशियां आएं। यह मंदिर में शिवजी और पार्वती माँ गणेश जी के साथ विराजमान थे। उनकी बहुत ही खूबसूरत मूर्ति थी और साथ में कृष्णा जी और राधा जी की भी मूर्ति थी। वह मूर्तियाँ इतनी अच्छी थी कि जैसे मानव भगवान अभी बोल दे।
दिव्यांश भगवान को नहीं मानता था, लेकिन आज वह अपने माँ की बात मानकर चुपचाप ना चाहते हुए भी भगवान के सामने हाथ जोड़कर खड़ा हो गया। कृष्णा ने भी अपने हाथ जोड़कर आंखें बंद करके भगवान का ध्यान करते हुए कहा, क्या कृष्णा जी, हमने क्या सोचा था और आपने क्या कर दिया? कितना अच्छा मैंने शादी तोड़ दिया था, लेकिन आपको मेरी शादी करवानी थी, इसलिए ऐसा खेल खेला जिससे मन की बात भी हो गई और आपकी मन की भी बात पूरी हो गई। कोई बात नहीं, आपको मैं खुश अच्छी नहीं लग रही थी न, इसीलिए आपने मेरी शादी करवा दी। कोई बात नहीं, अगर आपने ये रिश्ता जोड़ा है तो मैं इसे ज़रूर निभाऊंगी, लेकिन अगर इसने मेरी ज़िंदगी को अपने हिसाब से चलाने की कोशिश की तो मुझे अपने फैसले के बारे में फिर से सोचना होगा कि मैं यह शादी निभाऊं या नहीं। कृष्णा अभी भगवान जी से अपने मन की बात कर रही थी और वही दिव्यांश कृष्णा को प्रार्थना करते हुए देख रहा था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि क्यों वह उसकी तरफ की जा जा रहा है। तभी कृष्णा ने अपनी आंखें खोलने लड़की लगी, जिसे देखकर दिव्यांश ने अपना चेहरा फिर से भगवान जी की तरफ कर दिया ताकि कृष्णा को नहीं पता चले कि वह उसे देख रहा था। मगर गिरिजा जी और अंजलि जी दिव्यांश के हर एक एक्सप्रेशन को देख रही थी कि वह क्या कर रहा है और दोनों उसे देखकर मुस्कुरा रहे थे। दिव्यांश और कृष्णा ने फिर अपनी प्रार्थना पूरी की। फिर अंजलि जी की तरफ देखा तो अंजलि जी ने उन दोनों को अपने साथ हॉल में लेकर चली गई, जहां सभी लोग बैठे हुए। दादाजी ने घर में आने के साथ है मीरा के लिए अलग रूम तैयार करने के लिए कह दिया था और मीरा के बारे में बता भी दिया था कि वह यहीं रहेगी जब तक उसका मन करेगा। दादाजी की बात सबने मान रही थी। हाल में एक भरे सोफे पर, बड़े सोफे पर दादी जी अकेले बैठी हुई थी तो अगली जी ने कृष्णा को दादी जी के पास बैठा दिया। दिव्यांश ने अपनी माँ से कहा, मॉम मैं अपने कमरे में फ्रेश होने के लिए जा रहा हूँ और मेरे कमरे में ही नाश्ता भिजवा दीजिएगा, मुझे मीटिंग के लिए भी जाना है। इतना कहकर वह चला गया। अंजलि जी दिव्यांश को रोकना चाहती थी, लेकिन वह बिना किसी देरी के वहां से चला गया। अंजलि जी ने एक सर्वेंट को नाश्ता दिव्यांश के कमरे में ले जाने के लिए कह दिया और वह भी कृष्णा के पास आकर बैठ गई। कृष्णा अभी तक अपने आसपास के लोगों को देख रही थी, क्योंकि वह सिर्फ अभी तक राघवेंद्र जी और दिव्यांश को ही जानती थी, उसके अलावा उसे यहाँ पर किसी के बारे में कुछ भी नहीं पता था। मीरा भी वहीं पर एक सोफे पर बैठी हुई थी शांत से। कृष्णा अभी सबको देखकर थोड़ा असहज महसूस कर रही थी। ये देखकर दादी जी ने उसका हाथ अपने हाथ में रखकर बोला, मैं जानकी सिंह सूर्यवंशी हूँ, तुम्हारी दादी सास। फिर उन्होंने अगली जी की तरफ इशारा करते हुए कहा, ये तुम्हारी सास अंजलि सिंह सूर्यवंशी है। Quote quote quote. Krishna के सर पर हाथ फेरते हुए प्यार से फिर से दादी बोली, ये घर आज से तुम्हारा भी है, इस घर में तुम्हारा स्वागत है, तुम उस घर को कभी भी पराया मत समझना, तो इस घर की बहू भी बेटी हो। उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह। उनकी बात सुनकर कृष्णा आंखों में थोड़ी नमी आ गई, जिसे देखकर दादी जी ने उसके आंखों के आंसुओं को देखते हुए बोली, तुम्हारी आंखों में कभी आंसू नहीं आने चाहिए, तुम हंसती हुई ही रहना।
उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह। फिर अंजलि जी ने कृष्णा को समझाते हुए कहा, जितना इस घर पर दिव्यांश का हक है उतना ही हक तुम्हारा है, इसलिए यहाँ पर तुम्हें अपनी ज़िंदगी जैसे जीना है तुम जी सकती हो, तुम्हें यहाँ कोई रोक टोक नहीं करेगा, तुम्हें यहाँ हर चीज़ की आज़ादी है। अंजलि जी कृष्णा को फ्रेंडली कराना चाहती थी, इसीलिए उन्होंने ये सारी बातें उससे कही। कृष्णा ने जब अगली जी की बात सुने तो उसका दिल थोड़ा खुश हो गया। फिर उसने कृष्णा जी को थोड़ा घबराते हुए कहा, thank you aunty. Krishna ने अंजलि जी को आंटी कहा तो अंजलि जी मुस्कुरा दी और फिर उसे मुस्कुराते हुए जवाब दिया, आंटी नहीं मॉम, मैंने क्या कहा था अभी, अब से तुम्हारा भी घर है, जैसे दिव्यांश का घर है तो जो रिश्ते दिव्यांश के हैं वह रिश्ते भी अब तुम्हारे हैं, इसलिए दिव्यांश की मॉम मतलब तुम्हारी भी मॉम, इसलिए तुम मुझे मॉम ही कहोगे, समझी। उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह। कृष्णा ने जो अंजलि जी की यह बात सुनी तो हल्का मुस्कुराकर उन्हें जवाब दिया, ठीक है मॉम। कृष्णा की बात सुनकर सभी के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। फिर अंजलि जी ने कहा, गुड गर्ल। अंजलि जी ने दादी को देखते हुए कहा, देखा माँ, मैंने क्या कहा था, मेरी बहू लाखों में एक होगी, लेकिन दिव्यांश ने तो करोड़ों में एक लाई है मेरी बहू। उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह। तभी दीप्ति वहां आई। दीप्ति ने एक पिंक कलर का बहुत सुंदर वन पीस ड्रेस पहना था। वह एक डिजाइनर वन पीस था और कानों में बड़े बड़े इयरिंग पहने हुए थे। इस समय वह एक क्यूट सी डॉल लग रही थी। दिव्यांश की छोटी बहन है दीप्ति सिंह सूर्यवंशी, वही फैशन डिजाइनर है। वह थोड़े दिन पहले ही लंदन से अपनी पढ़ाई पूरी करके वापस आई है। दीप्ति एक सॉफ्ट हार्टेड इंसान थी। दीप्ति का रंग गोरा था, उसके बालवीर कमर से ऊपर तक आदत है, उसके तीखे नैन नक्श भी बहुत सुंदर, वह खूबसूरती के मामले में किसी से कम नहीं थी। वह भी अपनी मॉम की तरह एक फेमस डिजाइनर बनना चाहती है। उसकी रोल मॉडल उसकी मॉम, उसका भाई और बाकी सब फैमिली मेंबर से सभी से बहुत प्यार करती है और अपने भाई की लाडली बहना है। दीप्ति ने अपनी माँ को थोड़ा झूठा गुस्सा दिखाते हुए कहा, क्या मॉम आपकी बहू आए नहीं कि आप उनकी तरह होगी? आप तो अपनी बेटी को भूल ही गई और ना ही अपनी बहू को हम सब से मिलने का मौका दे रही है, सिर्फ खुद ही बात कर रही हैं। दीप्ति की बात सुनकर अंजलि जी ने कहा, तो इसमें मैं गलत क्या कर रही हूँ आपसे? कृष्णा भी मेरी बेटी है और तुमसे पहले अब मैं उसका ख्याल रखूंगी। अब तुम दूसरे नंबर पर हो और क्या कहा था तुमने, मैं तुम लोग को मिलने का मौका नहीं दे रही हूँ तो खुद बात कर लो, अब मैं चुप रहती हूँ और सभी अपना इंट्रोडक्शन दो। अभी दीप्ति कुछ बोलती है उससे पहले ही सरिता सिंह सूर्यवंशी मतलब दिव्यांश की चाची आकर बोली, अब दीदी की बहू आ गई है तो अब तुम्हें और हम सबको भूल ही जाएंगी। अब तुम सेकंड नंबर पर आओगे और पहले नंबर पर इनकी बहू होगी। ये बात बोलते हुए सरिता जी के होठों पर एक शैतानी मुस्कान और एक घमंड था। इस समय सरिता जी ने एक डिजाइनर साड़ी हैवी मेकअप के साथ थोड़ा हैवी ज्वेलरी पहनी हुई थी। उनके चेहरे पर घमंड साफ साफ दिख रहा था। ये घमंड इसलिए था कि वह इंडिया के सबसे अमीर खानदान उमेश से खानदान में से एक की बहू थी। उन्हें हमेशा अपने पैसे और अपने स्टेटस का बहुत घमंड रहता था। वह सिर्फ किटी पार्टी और घूमने नहीं अपना टाइम खत्म करती है। उन्हें हमेशा पार्टियों में जाना बहुत पसंद है। वह घर के नौकरों पर भी अपना हुक्म जताती है जैसे वह उनके बंधुआ मजदूर हो।
वह इस उम्र में भी अपने आप को अच्छे से मेंटेन करती है। उन्होंने अपने बहुत सारी कॉस्मेटिक सर्जरी भी अपने फेस पर करवा रखी, जिससे उनके सही इसका पता लगाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। वह इस इसमें भी यंग लगती हैं। अपने उम्र की औरतों के मुकाबले वह एक बड़े खानदान की बेटी है, इसीलिए वह अपने आप पर बहुत घमंड करती है। उन्हें कृष्णा बिल्कुल पसंद नहीं आई क्योंकि उन्हें अपने जैसे खानदानी लड़की दिव्यांश के लिए लानी थी। उन्होंने अपने कुछ जान पहचान के लोगों से भी बात कर ली थी, लेकिन अब दिव्यांश की शादी हो चुकी है, इससे उसको बहुत गुस्सा आ रहा था। इस बात का और सबसे ज़्यादा गुस्सा आ रहा था क्योंकि कृष्णा एक मिडिल फैमिली से आ रही थी, उसका खानदान ज़्यादा अमीर नहीं था, इसीलिए उन्हें कृष्णा बिल्कुल पसंद नहीं आई। फिर सरिता जी ने थोड़ा घमंड दिखाते हुए अपनी आवाज़ में कहा, मैं सरिता सिंह सूर्यवंशी हूँ, मैं तुम्हारी छोटी सास लगती हूँ, मतलब तुम्हारे चाची। कृष्णा ने जब उनकी बात सुनी तो वह उठकर उनके पैर छूने जा ही रही थी। तभी सरिता जी ने देखा कि कृष्णा उनके पैर छूने आ रही है तो उन्होंने उसे वही रोकते हुए कहा, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसे भी तुम अब इस घर की फैमिली मेंबर हो तो और मेरी बेटी के जैसी हो तो तुम्हें मेरे पैर छूने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हें इस घर और परिवार के बारे में कुछ भी पूछना हो तो तुम मुझसे पूछ सकती हो, क्योंकि तुमने इतना बड़ा परिवार और इतने बड़े घर में नहीं रही हो ना, इसलिए तुम्हें थोड़ी तकलीफ होगी, लेकिन तुम बाद में समझ जाओगे धीरे धीरे। सरिता जी ने यह बात बहुत ही प्यार से कही थी। इस समय उन्हें देखकर बिल्कुल नहीं लगा था कि वह घमंड से बात करे, क्योंकि उन्हें भी पता था कि कब किस समय किससे बात करनी है। अगर वह गलत टोन में अभी कृष्णा से बात करती तो साथ दादी जी वह बुरा लगता और उन्हें डांट सुननी पड़ती, और वह किसी की नज़रों में गिरना नहीं चाहती थी, वह सबके सामने अच्छा होने का दिखावा करते थी। तो दादी जी ने कहा, बिल्कुल सही कह रही है छोटी बहू, तुम इसकी मदद ले सकती हो क्योंकि इससे भी बहुत को समझने में बहुत समय लगा था, लेकिन मुझे मालूम है तुम इसे जल्दी समझ जाओगी। उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह। इतना कहकर वह थोड़ा मुस्कुराने लगी और सरिता जी को भी थोड़ा गुस्सा आ गया दादी जी की बात सुनकर, लेकिन उन्होंने फिर भी अपने गुस्से को थोड़ा शांत किया और उनकी बात को सुनकर थोड़ा मुस्कुरा दिया। बाकी सब भी उनकी बात सुनकर मुस्कुरा रहे थे।